Hello everyone, this is Muskan Jain and welcome back to your favorite channel Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड करता है क्वालिटी education, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एक नया चैप्टर। इससे पहले हम morphology of flowering plant complete कर चुके हैं और आज हम पढ़ने वाले हैं एनाटॉमी, राइट? क्या आपको पता है the basic difference between morphology and anatomy? जब हमने पढ़ा था कि मॉर्फोलॉजी क्या होती है Flowering Plants की, तो हमने उसके अंदर क्या-क्या चीजों को पढ़ा था, क्या आपको याद है? क्या आपको पता है कि एनाटॉमी मॉर्फोलॉजी से किस तरह से अलग है? अगर नहीं पता है तो डरने की कोई बात नहीं है, घबराने की कोई बात नहीं है। आज मैडम आई है, सब कुछ बता कर जाएंगी, राइट? चलो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि भाई आज मैं आपको देने वाली हूं इस चैप्टर का कंप्लीट इंट्रोडक्शन, ठीक है? आज पहला लेक्चर है इस चैप्टर का, तो सबसे पहले डील करेंगे इस पूरे कंप्लीट चैप्टर इंट्रोडक्शन से, देखेंगे इसके सारे के सारे टॉपिक्स को कि भाई क्या क्या इसके अंदर आपको पढ़ना है, जो कि बहुत ही कम है। पता है ये चैप्टर बहुत बहुत ही छोटा सा चैप्टर है, मतलब आपके पास बहुत टाइम है, आराम से अगर हम पांच से छह लेक्चर भी देते हैं ना इस चैप्टर को, तो पूरे ncert सॉल्यूशंस तक हम इसे बहुत इजीली और बहुत आराम से इत्मीनान से खत्म कर सकते हैं। बहुत छोटा और बहुत ही अच्छा सा प्रिसाइज सा एकदम सटीक चैप्टर ये है, ठीक है? बस जितना बोला गया उतना सुनना है, बात खत्म। कोई ऐसे सब ब्रांचेस निकल के नहीं आने वाली कि यार इसमें से ये भी निकल के आ गया, अब इसे भी पढ़ना पड़ेगा, ये वो वगैरह वगैरह। बहुत ही इजी चैप्टर है, फ्री के नंबर वाला चैप्टर है, ठीक है? बस एक बार पढ़ा और बात बन जाएगी, ठीक है? आज देखेंगे हम इसका कंप्लीट इंट्रोडक्शन कि कैसे ये आपको फ्री के नंबर बटोरने में मदद करेगा। फिर हम देखेंगे Epidermal Tissue System के बारे में, जो इस चैप्टर का पहला टॉपिक है। आपको कैसे पता चलेगा अभी बता देती हूँ। सी, सारे के सारे टॉपिक्स मैं आपको इस चैप्टर के बताने वाली हूं, जो कि बहुत ही कम है, ठीक है? बहुत ही कम है और बहुत ही इजी है। चलो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, ठीक है, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि बेसिक डिफरेंस क्या है जो आपने इससे पहले इस यूनिट का चैप्टर पढ़ा है मॉर्फोलॉजी, और आज जो आप पढ़ने वाले हो नया चैप्टर एनाटॉमी। देखो मॉर्फोलॉजी पढ़ते वक्त भी मैंने आपको ये चीज बता दी थी, कभी भी अगर आप कहीं पर भी, ठीक है, चाहे ह्यूमंस की बात हो, चाहे प्लांट्स की बात हो, चाहे किसी भी ऑर्गेनिज्म की बात हो, ठीक है, मॉर्फोलॉजी का मतलब हमेशा होता है जब आप उसके ऐसे कैरेक्टर्स, ऐसे स्ट्रक्चर्स की स्टडी करो जो कि <clears throat> शगुन की खांसी, राइट? <laughs> हर लेक्चर के बिगनिंग में क्या आती है मैम को? शगुन की खांसी। चलो तो भाई अब तो बढ़िया जाने वाला है लेक्चर, आ गई है खांसी जी, तो देखते हैं। सबसे पहले जब हम बात करते हैं मॉर्फोलॉजी की, तो मॉर्फोलॉजी में आते हैं सारे वो वाले स्ट्रक्चर्स और वो वाले फीचर्स जो कि क्या होते हैं, बिल्कुल इजीली विजिबल होते हैं, बाहर से जिन्हें आप देख सकते हो। मतलब वो कैसे हैं, वो हैं उसके बाहरी स्ट्रक्चर्स, मतलब एक्सटर्नल स्ट्रक्चर्स। आ गए ना डेफिनेशन तक?
आगे डेफिनेशन तक, यही तो डेफिनेशन है। जब आप किसी भी चीज के एक्सटर्नल स्ट्रक्चर्स की स्टडी करते हो, मतलब उसके बाहरी स्ट्रक्चर्स की स्टडी करते हो जो आप अपनी नेकेड आईज से इजीली क्या कर सकते हो, विजुअलाइज कर सकते हो। जब भी आप ऐसे स्ट्रक्चर्स की स्टडी कर रहे हो बेटा, तो मतलब आप कर रहे हो उसकी मॉर्फोलॉजी की स्टडी। आप क्या कर रहे हो, उसकी मॉर्फोलॉजी को स्टडी कर रहे हो, ठीक है। लेकिन अगर आपका मन करे कि भाई बहुत देख लिया बाहर से, एक काम करते हैं, स्टेम को ना एक बढ़िया तरीके से ऐसे कट लगाते हैं, एक पतली सी थिन सी स्लाइस निकालते हैं जैसी चिप्स की आती है, और फिर उसको ले जाके देखते हैं माइक्रोस्कोप में, ठीक है। मन किया तो बीच में कलर वलर भी मार देंगे, थोड़ा स्टेनिंग वगैरह भी कर देंगे, और फिर देख लेंगे उसको माइक्रोस्कोप में। जब भी अगर आपके मन में ऐसा कुछ आ रहा है, जब आप उसके इंटरनल स्ट्रक्चर बताओ, वो जो आपने थिन स्लाइस निकाली वो अंदर से निकल कर आई ना, बाहर से दिख रही थी क्या? बाहर तो वो एक आउटर लेयर से कवर्ड थी, राइट, अंदर से नहीं दिखाई दे रहा था। अब आपने क्या किया, उसका इंटरनल स्ट्रक्चर आपने बिल्कुल झांकने की कोशिश की उसके अंदर कि अंदर से ये स्टेम कैसी दिख रही है, ठीक है, अंदर से ये स्टेम कैसी दिख रही है, या फिर ये हाथ मुझे बाहर से तो नजर आ रहा है मैम, लेकिन मेरा मन किया कि मैं आपके हाथ को ऐसे कट कर दूं और इस हाथ के अंदर का स्ट्रक्चर देखूं। तो अब आप क्या कर रहे हो, अंदर का स्ट्रक्चर देखने की कोशिश कर रहे हो, इंटरनल स्ट्रक्चर को स्टडी करने की कोशिश कर रहे हो, तब उसे आप क्या कहोगे, एनाटॉमी। क्या कहोगे, एनाटॉमी। आज के बाद कभी भी लाइफ में नींद में भी कभी का क्या कंफ्यूजन होने वाला है कि मॉर्फोलॉजी क्या होती है और एनाटॉमी क्या होती है। जब आप किसी चीज के आउटर स्ट्रक्चर की स्टडी कर रहे हो तो इट इज मॉर्फोलॉजी। जब आप उसी स्ट्रक्चर को इंटरनली जानने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है, उसके स्लाइसेस निकाल के, उस, उसके सेक्शंस निकाल के माइक्रोस्कोप में स्टडी कर रहे हो, तो वो कहलाएगी उसकी एनाटॉमी, इंटरनल स्ट्रक्चर्स की स्टडी। क्लियर है इतनी बात? मॉर्फोलॉजी आप लोग पढ़ चुके हो कि बाहर से root, stem, leaf, flower, fruit ये सब कैसे दिखते हैं, सीड कैसा दिखता है, सब कुछ पढ़ चुके हो। इंटरनली आपको पढ़ना है आज, क्योंकि अब आप स्टार्ट कर रहे हो chapter anatomy of flowering plant, ठीक है। तो भाई अच्छे बढ़िया तरीके से हमने समझ लिया चैप्टर का नाम, हम्म बढ़िया तरीके से समझ लिया हमने कि चैप्टर का नाम क्या है। अब चैप्टर का नाम समझ लिया मैम तो उससे तो बात बन नहीं जाने वाली, अंदर के टॉपिक भी सारे समझने पड़ेंगे। तो भाई एकदम बढ़िया गहरी सी सांस ले लो और खुश हो जाओ, ठीक है। जैसे मॉर्फोलॉजी में आपने बहुत सारे कैरेक्टर्स पढ़े थे ना, रूट, स्टेम, लीफ, हाँ, nodes, internodes, flower, fruit, seed, काफी सारी चीजें थी, राइट। यहां आपको इतना सब कुछ नहीं पढ़ना है, आपको सिर्फ तीन चीजें पढ़नी है, बिल्कुल सिंपल एंड सॉर्टेड, ठीक है, एकदम सिंपल एंड सॉर्टेड। सिर्फ तीन चीजें पढ़नी है कि रूट कैसी होती है, स्टेम कैसी होती है, लीफ कैसी होती है। अब इन चीजों को भी आप बस बिल्कुल छोटे छोटे से दो हिस्सों में डिवाइड कर दोगे, ठीक। इन तीन चीजों को आप छोटे छोटे से दो पार्ट में पढ़ोगे। कैसे? फॉर एग्जाम्पल हमने पढ़ना स्टार्ट किया रूट, तो आप उसे पढ़ोगे कि एक डाइकोटिलिडनस प्लांट की रूट अंदर से कैसी दिखती है और एक मोनोकॉटिलिडनस प्लांट की रूट अंदर से कैसी दिखती है।
डन, बस हो गया रूट का टॉपिक आपका डन। फिर आप सिमिलरली पढ़ोगे स्टेम, उसे भी ऐसे ही देखोगे कि एक डाइकोटिलेडनस प्लांट की स्टेम अंदर से कैसी दिखती है, एक मोनोकॉटिलेडनस प्लांट की स्टेम अंदर से कैसी दिखती है। बस डन हो गई आपकी स्टेम की कहानी। फिर आप देखोगे कि लीफ, एक डाइकोटिलेडनस लीफ कैसी दिखती है और एक मोनोकॉटिलेडनस लीफ कैसी दिखती है। बस हो गया आपका इस चैप्टर का मेन जो पार्ट है ना, जो इसका पूरा का पूरा मेन बॉडी है, बस वो यही है। सिर्फ आपको डाइकोटिलेडनस और मोनोकॉटिलेडनस प्लांट के रूट, स्टेम और लीफ, इन तीन चीजों को देखना है, बस इसी के बारे में है ये पूरा का पूरा चैप्टर। हाँ, लेकिन अब जब मैं आपसे कहूंगी कि आपको ये रूट, स्टेम और लीफ को पढ़ना है और इंटरनल स्ट्रक्चर्स को पढ़ना है, तो आउटर स्ट्रक्चर्स के लिए भी आपने क्या बहुत सारे टर्म्स पढ़े थे मॉर्फोलॉजी में कि अगर लीफ होगी तो क्या बोलना है, रिड्यूस होगी तो ब्रैक्ट बोलना है, फ्लावर में अगर सेपल और पेटल जो होंगे वो जुड़े हुए होंगे तब क्या बोलना है, पढ़ा था, बहुत सारे टर्म्स पढ़े थे। सिमिलरली जब आपको इंटरनल स्ट्रक्चर्स को पढ़ना है तो यहां पर भी निकल कर आएगी, हर चैप्टर की एक अलग टर्मिनोलॉजी होती है, <clears throat> राइट, हर चैप्टर की एक अलग टर्मिनोलॉजी होती है, यहां भी निकल कर आएगी अलग अलग टर्मिनोलॉजी, ठीक है। ये जो इंटरनल स्ट्रक्चर्स बन रहे हैं तो ये बन कैसे रहे हैं आपको ये जानना होगा। तो मैम पता है, ये तो हमें बिल्कुल बिगनिंग से जूनियर क्लासेस से पढ़ते आ रहे हैं, सेल से मिलकर टिश्यू बनता है, टिश्यू से मिलकर ऑर्गन बनता है, ऑर्गन से मिलकर ऑर्गन सिस्टम बनता है। तो बस यही वाला ऑर्गेनाइजेशन जो है यहाँ पर इन सारे स्ट्रक्चर्स को बना रहा होगा। समझ पा रहे हो किस तरफ जा रहे हो आप? आपको मैंने धीरे धीरे करके सारे टॉपिक समझा दिए हैं। सी, धीरे धीरे करके मैंने आपको सारे टॉपिक्स समझा दिए हैं। यही तो पढ़ना है भाई। सबसे पहले पढ़ना है आपको टिश्यू सिस्टम, कि सेल्स से मिलकर जो टिश्यूज बन रहे हैं, अलग अलग तरह के टिश्यूज जो अलग अलग फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, वो टिश्यूज कौन कौन से हैं। So you have to study about the tissue system, जिसके अंदर आप सबसे पहले पढ़ोगे Epidermal tissue system, जो हमारा आज का टॉपिक भी है, राइट। इंट्रोडक्शन कंप्लीट करने के बाद हम कहां जाने वाले हैं, इसी के पास, ठीक है। उसके बाद आएगा क्या, ground tissue system, and then हम स्टडी करेंगे वास्कुलर टिश्यू सिस्टम, ठीक है। उसके बाद फिर ये तीनों बिल्कुल सिंपल सॉर्टेड बढ़िया आराम वाली चीजें तो मैंने आपको बताई थी, ठीक है ना। चलो एक बार स्टार्ट कर देते हैं वापस से, कहां से, ncert रीडिंग से। उसके बाद आ जाते हैं वापस से टॉपिक्स पर और फिर देखते हैं कि आगे ये कहानी, ये चैप्टर हमें कहां लेके जाता है। चलो आ जाओ बढ़िया, गो विद द फ्लो। हाँ, किस किस को पसंद है गो विद द फ्लो वाला फिनोमिना? हाँ आ जाओ जरा फटाफट से। <clears throat> सी, चलो भाई देखते हैं। You can very easily see the structural similarities and variations in the external morphology of a large living organism, both plant and animals. आप किसी भी, ठीक है, प्लांट की बात करें, एनिमल की बात करें, उनके अंदर जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स, ठीक है, जितने भी तरह के प्लांट, जितने भी तरह के एनिमल पाए जाते हैं, उनमें स्ट्रक्चरली स्ट्रक्चर वाइज कितनी, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर वाइज, ठीक है, कितनी सिमिलैरिटीज हैं और कितने डिफरेंसेस हैं, इन्हें आप बहुत ही आसानी से स्टडी कर सकते हो। जो उनकी मॉर्फोलॉजिकल उनके अंदर सिमिलैरिटीज हैं या डिफरेंसेस हैं उनको आसानी से बता सकते हो। सारे रेड कलर के फ्लावर को आप बोल दोगे ना कि ये सारे रेड फ्लावर हैं, हाँ सारे के सारे व्हाइट फ्लावर को आप बोल दोगे ना ये सारे व्हाइट फ्लावर हैं, या फिर अगर आ, सारे आपको दिख रहे हैं पांच पंखुड़ी वाले फ्लावर, आप बोल दोगे ये सब कैसे हैं, सबके अंदर कितनी पेटल्स हैं, फाइव पेटल्स हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप उनके एक्सटर्नल स्ट्रक्चर को तो देखकर बता सकते हो, लेकिन क्या करोगे जब बात आएगी इंटरनल स्ट्रक्चर की? कुछ नहीं करेंगे मैम, यूज कर लेंगे टेक्निक्स का, माइक्रोस्कोप है, ये है, वो है, यूज करके उसको भी देख लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। See, if we were to study the internal structure, one also find several similarities as well as differences. जब हम इंटरनल स्ट्रक्चर को स्टडी करने जाएंगे तब भी हमें काफी सारी सिमिलैरिटीज भी मिलेंगी और डिफरेंसेस भी मिलेंगे, राइट right? कोई भी दो इंडिविजुअल में सिर्फ डिफरेंसेस या सिर्फ सिमिलैरिटीज तो होती नहीं है, सिमिलैरिटीज भी होती हैं और डिफरेंसेस भी होते हैं, तो दोनों मिलेंगे। This chapter introduces you to the internal structure and function, functional organization of higher plants. इस चैप्टर के अंदर आपको हायर प्लांट्स की <clears throat> ओके, इस चैप्टर के अंदर आपको हायर प्लांट्स के अंदर पाया जाने वाला इंटरनल स्ट्रक्चर और उनके फंक्शन से डील करना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ये जो फ्लावर आपको दिख रहा है, अगर अभी भी मॉर्फोलॉजी और एनाटॉमी की जो कहानी मैंने आपको बताई उसके बारे में अगर कुछ भी थोड़ा सा भी रह गया है दिमाग में तो ये इमेज चिपका लो बढ़िया अपने दिमाग में और वो सारी चीजें आपकी खत्म, ठीक है। जितने भी डाउट्स थे ना मॉर्फोलॉजी और एनाटॉमी से रिलेटेड वो आपके खत्म। कैसे? सी, ये मॉर्फोलॉजी है, क्यों? क्योंकि इस फ्लावर को आप बाहर से देख सकते हो, है ना। किसी भी प्लांट या किसी भी पेड़ के पास जाके खड़े होगे जिसके अंदर फूल आते हैं तो इस फूल को आप देख सकते हो ना, बताओ देख सकते हो या नहीं? हाँ, आपको माइक्रोस्कोप लगाने की जरूरत है, कोई लेंस लगाने की जरूरत है, कुछ भी करने की जरूरत है? हाँ, आप अपनी आंखों से इस फ्लावर को देख सकते हो। लेकिन अगर मैं बोलूं कि बेटा अपनी आंखों का बढ़िया बढ़िया तरीके से इस्तेमाल करके बताओ मुझे और इस स्टेम के अंदर झांक के बताओ कि अंदर से कैसी दिख रही, कर सकते हो? नहीं कर सकते, नहीं कर सकते ना। क्या करना पड़ेगा आपको? आपको इसका सेक्शन लेके स्टडी करना पड़ेगा माइक्रोस्कोप के अंदर करना पड़ेगा। बस ये देखो, तो दिस इज मॉर्फोलॉजी. ये जो फ्लावर आपको दिख रहा है ना ये, ठीक है, ये जो फ्लावर आपको दिख रहा है दिस इज मॉर्फोलॉजी. और यहां पर, यहां पर ये जो डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है दिस इज एनाटॉमी. क्या है ये? सी, ये तो आपको बाहर से दिखाई देता है, एक्सटर्नल फीचर है, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर है, तो it is it comes under morphology. Morphology में पढ़ा है हमने कि ये सारे स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं। एनाटॉमी में आप क्या पढ़ोगे? एनाटॉमी में आप ये देखो, इसी स्टेम को, ये जो स्टेम यहाँ दिख रही है ना, इसको इन्होंने इस तरह से, ठीक है, इसको बढ़िया तरीके से, रुक जाओ मैं काट के बताती हूँ आपको, आ जाओ, ठीक है। इस स्टेम को उन्होंने क्या किया, ऐसे इसका एक सेक्शन लिया, ठीक है, बढ़िया पतली सी एक बढ़िया गोल मटोल अच्छी बढ़िया वाली स्लाइस निकाली, जैसे चिप्स की स्लाइस होती है आपकी पतली सी, ठीक है, ब्लेड को और सारे इंस्ट्रूमेंट्स को यूज करके लेबोरेटरिकल इसकी क्या निकाली, एक बढ़िया सी स्लाइस निकाली, ठीक। फिर उस थिन स्लाइस को क्या किया, माइक्रोस्कोप में हाँ देखा, ठीक है, ऑब्जर्व किया। जब माइक्रोस्कोप में ऑब्जर्व किया तो पता चला कि इसके अंदर तो बहुत सारे स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं। अब ये क्या है? तो अंदर पाए जाने वाले सारे स्ट्रक्चर्स की स्टडी ही आप करने वाले हो एनाटॉमी में, जो मैं आपको अब स्टार्ट करवा रही हूं। तो अब आपको समझ आ गया ना कि इस चैप्टर में आपको क्या पढ़ना है। चलो शुरू कर दें क्या? शुरू कर। इस डायग्राम में आपको मॉर्फो और एनो दोनों दिख रहा है, ठीक है। तो इस डायग्राम को अगर हमेशा दिमाग में बिठा के रखोगे तो कभी भी मतलब ऐसे कोई कंफ्यूजन नहीं होगा कि मॉर्फोलॉजी क्या है, एनाटॉमी क्या है, ठीक है। इस डायग्राम को बिठा के रखोगे ना दिमाग में तो दोनों चीजें आपके दिमाग में एक साथ रहेंगी हमेशा, और डिफरेंस भी हमेशा क्लियर रहेगा। सी देखो यहां पर भी ऐसे ही दिखा रहे हैं आपको, ये पूरा एक आ, आ, पौधा है जिसकी आपको स्टेम को दिखा रहे हैं कि देखो यहां से हमने इसको कट किया तो ये हमको ऐसी देखने को मिली, ठीक है। देखो यहां से इसको हमने ऐसे कट किया तो ये स्टेम हमें ऐसी देखने को मिली। कैसी देखने को मिली? ऐसी देखने को मिली। अब इसके अंदर जो लेबलिंग्स दिख रही हैं उनका नाम मैं अभी नहीं ले रही, ठीक है, वन बाय वन पढ़ेंगे, देख लेंगे। देखो टिश्यू सिस्टम के बारे में आपको पढ़ना है। टिश्यू कैसे बनते हैं आपको पता है, सेल से मिलके टिश्यू बनते हैं, टिश्यू से मिलके ऑर्गन बनते हैं। हमें पढ़ना है टिश्यू के बारे में, क्योंकि इसका जो है भाई टिश्यू क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि उसका कुछ रोल है बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। जो आप ये पूरे सारे स्ट्रक्चर्स पढ़ने वाले हो इनमें टिश्यूज का रोल है। क्या रोल है वन बाय वन पढ़ लेंगे। सबसे पहले आप पढ़ोगे Epidermal tissue system. इसका मतलब क्या हुआ? epidermis का मतलब अपन सबको पता है ना बेटा, epidermis का मतलब होता है आउटर कवरिंग की बात जब भी होती है तो उसको हमेशा हर जगह नाम दिया जाता है epidermis, ठीक है। सबसे आउटर वाली जो लेयर होती है, सबसे आउटर मोस्ट जो कवरिंग होती है, सबसे पहली जो लेयर होती है उसको नाम दिया जाता है हमेशा epidermis. सी तो ये जो आपको दिखाई दे रही है, ये देखो, ये जो आपको दिखाई दे रही है ना, ये डर्मल टिश्यू epidermis, तो ये किस टिश्यू से मिलकर बनी है, <clears throat> इसका क्या फंक्शन है, इसके अंदर किस तरह की सेल्स पाई जाती हैं, किस तरह का इसका कंपोजिशन है, ये सारी चीजें आप पढ़ोगे Epidermal tissue system के अंदर। देन आप पढ़ोगे ground tissue system. Ground tissue system में देखो भाई, जो पूरा का पूरा ये बीच का मैकेनिज्म बन रहा है ना, ये जो बीच का, ठीक है, ये जो बीच का पूरा का पूरा मैकेनिज्म बन रहा है, ठीक है, epidermis और अंदर आपके आने वाले वस्कुलर टिश्यू सिस्टम के बीच का पूरा का पूरा जो बॉडी बन रही है, ठीक है, वो है आपका ground tissue system. ये है आपका ground tissue system. <clears throat> देन सबसे अंदर पाया जाने वाला वास्कुलर टिश्यू सिस्टम। सी सबसे अंदर पाया जाने वाला वास्कुलर टिश्यू सिस्टम, ये देखो, ये सबसे अंदर पाया जाने वाला वास्कुलर टिश्यू सिस्टम। अब यहां पर सिर्फ मैंने आपको तीन पोजीशंस बता के छोड़ दिया, वन बाय वन चलो डील करना स्टार्ट करते हैं तो आपको इसका डिटेल्ड नॉलेज जो है वो मिलना शुरू हो जाए, ठीक।
Anatomy of dicotyledonous and monocotyledonous plant में आपको बताई चुकी है ना। आपको हर एक चीज को, रूट की एनाटॉमी पढ़ोगे तो कैसे पढ़ोगे कि डाइकॉट में कैसी होती है, मोनोकॉट में कैसी होती है। स्टेम की एनाटॉमी पढ़ोगे तो भी ऐसे ही पढ़ोगे, लीफ की एनाटॉमी पढ़ोगे तो भी ऐसे ही पढ़ोगे कि डाइकॉट की कैसी होती है, मोनोकॉट की कैसी होती है। बहुत छोटा चैप्टर है, बहुत जल्दी कंप्लीट हो जाएगा, पांच से छह लेक्चर लगेंगे, इससे ज्यादा इसको नहीं लगने वाले। पूरे ncert सॉल्यूशन तक कंप्लीट करने की मैं बात बता रही हूँ आपको, ठीक है। बहुत छोटा चैप्टर है, बहुत ज्यादा कुछ इसमें आपको नहीं दिमाग लगाना है, बहुत आसान चैप्टर है, ठीक है। चलो आ जाओ, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो कुछ बेसिक बेसिक से इंट्रोडक्शन ले लेते हैं, उसके बाद स्टार्ट करेंगे epidermal tissue system. Okay <coughs> सी, चलिए भाई, मेरे हथियार तो रेडी हैं, क्या आपके रेडी हैं? आ जाओ। Study of internal structure of plant is called anatomy. यह हो गई आपकी लिखित में डेफिनेशन। कभी भी आपसे राइटिंग में अगर आपका मन करे कि मुझे डिफाइन करना है, कहीं पूछा गया है, तो कैसे लिखोगे? किसी भी प्लांट के इंटरनल स्ट्रक्चर्स की स्टडी, ठीक है, उसके स्ट्रक्चर्स की इंटरनल स्टडी क्या कहलाती है? एनाटॉमी कहलाती है। क्या कहलाती है? तो the study of internal structures of plant is called anatomy. कला देख रहे हो आप मेरी, ग्रीन को ग्रीन से हाईलाइट किया है मैंने, ठीक है, देख रहे हो आप। चलो मिटाऊंगी भी नहीं और अब मैं, अब रहने दो ऐसे ही। सी, तो plants have cells as the basic unit. Plants के अंदर क्या होती है? सेल्स उनकी बेसिक यूनिट होती है मैम, सब में ही होती है। प्लांट्स की क्या बात करना, एनिमल्स में भी ऐसा ही होता है और बाकी ऑर्गेनिजम्स में भी ऐसे ही होता है। हमेशा सेल्स ही क्या होती हैं, उसकी बेसिक यूनिट होती हैं। तो cells are organised into tissues. Cells जो होती हैं वो टिश्यूज में ऑर्गेनाइज्ड होती हैं और ये टिश्यूज जो होते हैं वो ऑर्गन्स में ऑर्गेनाइज हो जाते हैं। फिर ऑर्गन्स जो है वो ऑर्गन सिस्टम को बना लेते हैं और ऑर्गन सिस्टम मिलके पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म बना देता है। यही तो होता आ रहा है मैम। ये देखो, ये देखो, ये सारी प्लांट सेल्स से मिलके क्या बना मैम? जो भी बना दिख नहीं रहा, अरे यार जो बना वो तो दिख रहा है, बस तुम्हें ये नहीं दिख रहा था। सी, ये सारी सेल्स से मिलके क्या बने? टिश्यूज बने, ठीक है, जिन टिश्यूज को आप पढ़ोगे, इन सारे टिश्यूज से मिलके क्या बने? ऑर्गन बने, ठीक है। ये देखो, ये ऑर्गन है ना, ऐसे बहुत सारे ऑर्गन होते हैं, root, stem, leaf, flower, fruit वगैरह वगैरह वगैरह। हाँ, इन फिर सारे ऑर्गन से मिलके, ये जितने भी वगैरह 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 वाले ऑर्गन मैंने बताए, इन सबसे मिलके बनता है क्या? पूरा का पूरा ऑर्गन सिस्टम। अब ऐसे कई सारे ऑर्गन सिस्टम से मिलके बनता है क्या? ऑर्गेनिज्म। बताओ। अच्छा, आपको लग रहा होगा मैडम आज बड़े रिलैक्स होके क्यों पढ़ा रही है, हैं? आज मैडम मतलब बिल्कुल हर चीज को तीन तीन चार चार पांच पांच बार रिपीट करके क्यों बता रही है? हमेशा तो मैडम बढ़िया तेजी में पढ़ाती हैं, एक बार बताया फिर बताया, दो बार बताया, फिर उसको एक बार से रीड किया ncert में, रिवाइज किया फिर आगे बढ़ गए। हाँ, आज ऐसा बदलाव क्यों? तो भाई मैंने आपको बताया कि ये चैप्टर बहुत छोटा है, ठीक है, बिल्कुल भी कुछ बहुत ज़्यादा इसके अंदर परेशान होने वाली बात नहीं है, बिल्कुल इजी इजी सा चैप्टर है। तो आपके पास बहुत टाइम है, इसको अपन आराम से पढ़ सकते हैं। इतनी बार रिपीट कर करके पढ़ेंगे क्लास के अंदर ही चीज़ों को, सेम कॉन्सेप्ट को, कि आपको उसको अलग से कहीं बैठ के ऐसे कुछ मतलब उसको बैठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, दिमाग में मेमोराइज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। हम क्लास में ही हर एक टॉपिक, हर एक कॉन्सेप्ट को इतनी बार मल्टीपल टाइम्स यहाँ पर रिपीट करके पढ़ेंगे कि आपको ये सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, क्योंकि हमारे पास टाइम है, क्योंकि हमारे पास टाइम है। चैप्टर छोटा है, पाँच से छह लेक्चर में हम इसके ncert सॉल्यूशन तक पूरा कवर कर जाएंगे, वो भी इतनी ही आराम से पढ़ते हुए, ठीक है। तो जितना भी अभी तक मेरे साथ तेज भागने की आदत डाली है ना कि मैडम बिल्कुल तेजी में पढ़ाती हैं, आज बिल्कुल इस पूरे चैप्टर के चलने तक, जब तक ये चैप्टर चल रहा है पांच से छह लेक्चर तक, तब तक एकदम बिल्कुल गहरी सांसें लो और रिलैक्स होके पढ़ो, ठीक है, क्योंकि इस चैप्टर में हमारे पास टाइम ही टाइम है। बहुत आराम से पढ़ेंगे फिर भी जल्दी खत्म हो जाएगा, क्योंकि है ही नहीं ज्यादा कुछ कॉन्टेंट, ठीक है। चलो भाई, तो ये थी इनकी सेल से ऑर्गन से टिश्यू से टिश्यू से ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम से ऑर्गेनिज्म की कहानी। आगे बढ़ जाए, सी ये क्या हाईलाइट हो गया, इसकी तो जरूरत ही नहीं थी हमें। हाँ, Different organs in a plant show differences in their internal structure. Plant के अलग अलग ऑर्गन, जैसे कि लीफ हुई, जैसे लीफ दिख रही थी ना अभी ऑर्गन में, जैसे कि लीफ हुई, जैसे कि रूट हुई, जैसे कि स्टेम हुई, ये सारे अलग अलग ऑर्गन्स हैं। और ये अलग अलग ऑर्गन्स जब इंटरनली स्टडी किए जाते हैं तो ये सब अलग अलग स्ट्रक्चर्स को दिखाते हैं, ठीक है। ये अलग अलग ऑर्गन्स को जब हम इंटरनली स्टडी करते हैं तो ये सब अलग अलग तरह के स्ट्रक्चर्स को दिखाते हैं। अब उन सारे इंटरनल स्ट्रक्चर्स की बात कर रही हूं मैं, है ना, एक्सटर्नली भी सब अलग ही है, रूट अलग है, स्टेम अलग है, लीफ अलग है, इंटरनल हम अभी बात कर रहे हैं। अब एक्सटर्नल की जितनी भी मुझे आपको ब्रीफिंग देनी थी या कंपैरिजन करवाना था वो सब हो चुका। अब पूरी बात हमारी जो पूरे चैप्टर के अंदर चलने वाली है, अब सिर्फ इंटरनल स्ट्रक्चर की बात चलने वाली है, ठीक है। तो सारे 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 जितने भी ये ऑर्गन्स हैं ये सब क्या करते हैं, डिफरेंसेस को शो करते हैं, ठीक। तो विद इन एंजियोस्पर्म्स, ठीक, एंजियोस्पर्म क्यों वर्ड यूज किया यहाँ पर, हर एक चीज को बढ़िया तरीके से समझेंगे, मतलब कुछ भी ऐसे आसानी से तो छोड़ेंगे ही नहीं। हाँ, एंजियोस्पर्म क्यों लिखा इन्होंने, अभी याद करो क्या लिखा था जब उन्होंने आपको बताया डेफिनेशन कि हम इंटरनल स्ट्रक्चर्स की स्टडी करते हैं जिसे एनाटॉमी कहते हैं। इस चैप्टर में हम डील करने वाले हैं हायर प्लांट के स्ट्रक्चर्स की इंटरनल स्टडी के साथ। हाँ, यही बोला था हायर प्लांट्स। हायर प्लांट्स कौन से होते हैं, एंजियोस्पर्म्स होते हैं। कौन से होते हैं, एंजियोस्पर्म्स ही तो होते हैं हायर प्लांट्स। याद है ना प्लांट किंगडम, सबसे लास्ट में कौन सा डिवीजन आया था, सबसे हाईएस्ट डिवीजन कौन सा था, सबसे ज्यादा डेवलप्ड प्लांट कौन से हैं, एंजियोस्पर्म्स हैं, याद है ना। चलो देखो, तो एंजियोस्पर्म्स की मतलब हायर प्लांट्स की आपको स्टडी करनी है, जिसके अंदर आप डील करोगे कि मोनोकॉट और डाइकॉट दोनों तरह के जो इनके स्ट्रक्चर्स हैं, ठीक है, उनमें क्या डिफरेंसेस पाए जाते हैं। तो within angiosperms the monocots and dicots are also seen to be anatomically different. ये कैसे होते हैं, एनाटॉमिकली डिफरेंट होते हैं, मतलब इन दोनों की एनाटॉमी जो है वो कैसी होती है, एक दूसरे से अलग अलग होती है। इन दोनों की एनाटॉमी एक दूसरे से अलग होती है। मोनोकॉट हमेशा एक अलग स्ट्रक्चर को दिखाता है, डाइकॉट हमेशा अलग स्ट्रक्चर को दिखाता है, ठीक है। Internal structures also show adaptations to diverse environments. Internal जो स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं, जैसे टिश्यूज पाए जा रहे हैं, वास्कुलर टिश्यू, ground tissue, ये सब भी कई तरह के अडेप्टेशंस को शो करते हैं। जैसे एक्सटर्नली बात की गई थी ना कि रूट जो है वो भी काफी सारे अडेप्टेशंस या मॉडिफिकेशंस को शो कर, शो करती है, ठीक है। मॉडिफिकेशन वाला पार्ट हालांकि अभी रिड्यूस हो चुका है तो उतना ज्यादा हमने उसके बारे में नहीं पढ़ा, पर हमें जनरली तो पता है ना काफी सारे प्लांट और काफी सारी चीजें ऐसी हैं जो हम खाते हैं जो कि रूट है, पर वो क्या हो जाता है, एडिबल हो जाता है, है ना। वैसे तो उसका काम रूट, सिर्फ रूट्स वाला काम करने की जरूरत थी उसे, लेकिन उसने क्या किया, अपने आप को मॉडिफाई किया, वो रूट कैसी बन गई, एडिबल बन गई, उसने फूड को भी स्टोर कर लिया। तो इस तरह के मॉडिफिकेशन, इस तरह के एडेप्टेशंस वो रूट भी शो करती है ना। हाँ, तो वही आपको बताया जा रहा है कि ये सारे जो इंटरनल स्ट्रक्चर्स हैं ये भी कई तरह के एडेप्टेशंस, कई तरह के मॉडिफिकेशंस जो है वो अपने अंदर शो करते हैं। हालांकि आपको उनके बारे में पढ़ना नहीं है, ठीक है। मैंने कहा ना आपको बहुत लिमिटेड पढ़ना है, कुछ भी आपको ऐसा नहीं है कि एक टॉपिक निकल के आया उसमें से तीन सब टॉपिक निकल गए, कुछ भी नहीं है, बिल्कुल कट टू कट पढ़ना है कि भाई डाइकॉट का इंटरनल स्ट्रक्चर मतलब बस डाइकॉट का इंटरनल स्ट्रक्चर, बात खत्म, कुछ भी उसमें से सब ब्रांचेस नहीं निकल के आने वाली, बिल्कुल कट टू कट एकदम सटीक चैप्टर जो मैंने आपको बोला ना, इसीलिए बोला है, सटीक है ये, ठीक। आग देखो, आग देख भाई आगे, सी टिश्यू सिस्टम स्टार्ट करते हैं टिश्यू सिस्टम से। टिश्यू सिस्टम के बारे में देखते हैं ये क्या कह रहे हैं ऐसा नया जो हमने अभी तक डिस्कस नहीं किया। भाई कर तो लिया सारा का सारा, सी एक बार एक बार क्रॉस चेक कर ले कि ये कहीं कुछ ऐसा नया तो नहीं कह रहे जो हमने डिस्कस ना किया हो। भाई ये कह रहे हैं कि we were discussing types of tissues based on the types of cells. हम टाइप्स ऑफ टिश्यूज को पढ़ने वाले हैं और ये टाइप्स ऑफ टिश्यू किस बेसिस पर किए गए हैं, ये किस बेसिस पर इनको टाइप्स इनके डिवाइड किए गए हैं कि भाई इनके अंदर किस तरह की सेल्स पाई जा रही हैं। जैसे Epidermal tissue system है तो उसके अंदर अलग तरह की सेल्स पाई जा रही हैं, है ना। आपने देखा ground tissue system है तो उसके अंदर अलग तरह की सेल्स पाई जाएंगी, और वास्कुलर टिश्यू सिस्टम जो है वो अलग तरह की सेल्स से बना हुआ है। तो अलग अलग तरह की सेल्स से मिलकर बनने वाले अलग अलग टिश्यूज को आपने डिवाइड कर दिया और कह दिया कि these are the types of tissues. बताओ कोई भी दिक्कत है इसके अंदर? रिपीट करें एक बार फिर से। देखो सेल्स से मिलकर ही टिश्यू बनता है। कौन सी सेल से मिलकर बनता है? The cells और the group of cells which are similar in structure and function, right? The group of cells which are similar in structure and function constitute a tissue. यही होता है डेफिनेशन, बचपन में यही पढ़ाया था। बताओ लिख लें इसको यहां पर अपन, group of cells, group of cells which are, अरे यार अपनी मर्जी से कलर बनाता है ये, the group of cells which are Similar in structure and functions. ठीक है, यही बनाती हैं क्या? टिश्यूज को। यही बनाती हैं क्या? टिश्यूज को। ओके, अब ये जो सारी एक जैसे स्ट्रक्चर और फंक्शन को दिखाने वाली कुछ सेल्स का ग्रुप है, इन्होंने किसी एक तरह के टिश्यू को बनाया, तो दूसरा जो ग्रुप होगा जो और अलग स्ट्रक्चर और फंक्शन को कैरी करने वाला है वो किसी नए टिश्यू को बनाएगा, और ऐसा ही तीसरा ग्रुप जो होगा वो अलग स्ट्रक्चर और फंक्शन को करने वाला है तो वो एक नया टिश्यू बनाएगा। तो इस तरह से, ठीक है, टाइप ऑफ सेल के बेसिस पर, टाइप्स ऑफ सेल्स के बेसिस पर, अलग-अलग तरह की सेल्स के बेसिस पर टिश्यूज जो होंगे वो भी कैसे बनेंगे? अलग-अलग बनेंगे। बताओ बनेंगे या नहीं? सही बात है या नहीं है? कोई दिक्कत है इसके अंदर? इसके अंदर कोई दिक्कत है किसी को? बहुत आराम से पढ़ना है इस चैप्टर को, बिल्कुल कोई जल्दबाजी नहीं है, बहुत टाइम है अपने पास, ठीक है। अब इस बेसिस पर टिश्यूज जो होंगे वो तीन अलग टाइप के हो जाएंगे, ठीक है, तीन अलग टाइप के टिश्यूज हो जाएंगे, जिनमें से आज आप एक पढ़ने वाले हो। See, let us now let us now consider how tissues vary depending on their location in the plant body. ठीक, यहाँ पर आपको ये बताया जा रहा है कि भाई अलग-अलग तरह की सेल्स से मिलकर बनने वाले टिश्यूज अलग-अलग तरह के होते हैं। और साथ ही साथ अगर आप यहाँ पर डिस्कस करो किस चीज के बारे में, ध्यान देना, प्लांट बॉडी में उनकी लोकेशन क्या है, किस चीज के बारे में, कि प्लांट बॉडी पर उनकी लोकेशन क्या है, कि प्लांट की बॉडी में वो कहाँ पाए जा रहे हैं, इस बेसिस पर भी इनके अंदर डिफरेंसेस पाए जाएंगे। कैसे, देखो ध्यान दो। See, let us now consider how tissues varying, uh, vary depending on their location in the plant body. Their structure and function would also be dependent on location. ये टिश्यूज जब प्लांट की बॉडी में अलग-अलग जगह पर पाए जाएंगे, अलग-अलग लोकेशन पर पाए जाएंगे, तब भी इनके स्ट्रक्चर और फंक्शन जो है वो बदलेंगे। अगर मैं इस बात का एग्जांपल लूं तो क्या लूंगी कि अगर मैंने आपसे ये कहा कि Epidermal tissue जो है वो रूट में भी है और वो स्टेम में भी है, लेकिन रूट वाला जो Epidermal tissue है वो अलग फंक्शंस को परफॉर्म कर रहा है और स्टेम वाला जो Epidermal tissue है वो अलग फंक्शन को परफॉर्म कर रहा है। बताओ तो क्या अब इसमें टाइप्स ऑफ टिश्यू नहीं बनेंगे? बताओ क्या अब इसके टिश्यू में डिफरेंस नहीं आएगा? बताओ जल्दी, बताओ जल्दी, बताओ। Epidermal tissue जो है, जो उसके एपिडर्मल एरिया में पाया जा रहा है, वो रूट में भी है, स्टेम में भी है, लीफ में भी है। हाँ, एग्जाम्पल दे रही हूं मैं आपको, सोच के देखो, अलग-अलग लोकेशंस पर है, रूट में भी है, स्टेम में भी है, लीफ पे भी है, तीनों अलग लोकेशंस हैं, लेकिन तीनों जगह वो अगर अलग-अलग फंक्शंस को परफॉर्म कर रहा है तो क्या प्लांट में उसकी लोकेशन के बेसिस पर उसके फंक्शन में डिफरेंस नहीं आ रहा? आ रहा है ना? आ रहा है या नहीं? बताओ, कॉन्सेप्ट समझ आया कि अलग-अलग लोकेशंस पर पाए जाने की वजह से इसका क्या होता है, अलग-अलग फंक्शन भी होता है। होता है या नहीं? होता है ना?
इसी चीज को चलो आगे बढ़ाते हैं, इसी चीज को आगे बढ़ाते हैं कि अलग-अलग लोकेशन पर कैसे अलग-अलग फंक्शन को कैरी करेगा। सी, तो their structure and function would also be dependent on location. इनका स्ट्रक्चर और फंक्शन जो होगा वो इनकी लोकेशन पर भी डिपेंड करेगा। ठीक है भाई, करेगा, करने दो। हाँ देखो, तो on the basis of their structure and location there are three types of tissue systems. मतलब उनका स्ट्रक्चर तो डिफरेंट है ही, और अलग-अलग लोकेशन पे भी अगर वो अलग-अलग फंक्शन को परफॉर्म कर रहे हैं तो इन दोनों ही बेसिस पर, इन दोनों ही बेसिस पर देखो स्ट्रक्चर अलग है ही और लोकेशन पे भी अलग-अलग फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं। ध्यान से इस बात को एक बार फिर से समझना। स्ट्रक्चर अलग है का मतलब क्या है? स्ट्रक्चर अलग है का मतलब मैं कह रही हूं कि Epidermal tissue system अपने आप में अलग है, ग्राउंड अलग है और वास्कुलर अलग है। तीनों दिखाए थे मैंने अभी आपको, है ना, तीनों का स्ट्रक्चर अलग है। लेकिन यही तीनों टिश्यूज जब आपको पाए जा रहे हैं कहां पर, कहां पाए जा रहे हैं? प्लांट की रूट में, और अगर मैं कहूं कि कहां पाए जा रहे हैं, स्टेम में, और अगर मैं कहूं कहां पाए जा, पाए जा रहे हैं, लीफ में, तो क्या करेंगे, अलग-अलग फंक्शंस को परफॉर्म करेंगे। ठीक है, तो इस बेसिस पर, ठीक है, इस लाइन को जरा नोट तो कर लो कि किस बेसिस पर आप इस टिश्यू सिस्टम को पढ़ रहे हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जरा फटाफट से नोट कर लो, ये जो मैंने हाईलाइट किया है। चलो अब स्टार्ट करते हैं। ठीक है, अभी तक मैं आपको पहले जब इन जनरल पढ़ा रही थी तो मैंने आपको सिर्फ स्ट्रक्चर फंक्शन का बोला था। नया टर्म क्या ऐड हुआ है, कंफ्यूज नहीं होना, नया टर्म क्या ऐड हुआ है, लोकेशन भी। इस चीज को मैं क्यों इतना ज्यादा हाईलाइट कर रही हूँ, क्यों इतना ज्यादा स्पेसिफाई करके बता रही हूँ कि जब आप सब्जेक्टिव अप्रोच से पढ़ोगे, जब आपको सब्जेक्टिव आंसर्स राइट करने हैं, तो इन टर्म्स से बहुत फर्क पड़ता है आपके आंसर की एक्यूरेसी पर। अगर आप सिर्फ स्ट्रक्चर फंक्शन लिख दोगे तो वो तो आपका जूनियर क्लासेस वाला हो गया ना, ये तो जूनियर क्लासेस का कॉन्टेंट है आपका, जूनियर क्लासेस में पढ़ते आ रहे हो कि स्ट्रक्चर और फंक्शंस में सिमिलर सेल्स वाली जो ग्रुप होती है, सिमिलर ग्रुप ऑफ सेल्स जो होता है वो क्या बनाता है, टिश्यू बनाता है। लेकिन यहाँ पर ये जो आप टाइप्स ऑफ टिश्यू सिस्टम पढ़ रहे हो, ये वाले, ये आ, ये जो है वो किसके ऊपर बेस्ड है, स्ट्रक्चर तो है ही, फंक्शन तो है ही, लोकेशन पर भी बेस्ड है। किस पर बेस्ड है, लोकेशन पर भी बेस्ड है। मतलब अगर प्लांट की रूट, स्टेम और लीफ तीनों में अलग-अलग लोकेशन में अलग-अलग फंक्शन दिखा रहा है, स्ट्रक्चर भी अलग दिखा रहा है, तो उस पर बेस्ड है ये टाइप्स ऑफ टिश्यू सिस्टम, जो कि अब हो चुका है बहुत ज्यादा गंदा, तो मैं इसको साफ कर देती हूँ। सी, चलो अब इसको बढ़िया सुंदर तरीके से एक बार हाईलाइट कर देते हैं। आजा भाई आजा। See, on the basis of their structure and function, there are three types of tissue systems. ठीक है, बताओ बैठ गया दिमाग में अच्छे से? तीन तरह के टिश्यू सिस्टम है, अब मैं लिख रही हूं तीनों को, एपिडर्मल, ग्राउंड और वास्कुलर। ठीक है, एपिडर्मल, ग्राउंड एंड वास्कुलर।
ठीक है, epidermal ground and vascular tissue system. बताओ बैठ गया क्या इतना दिमाग में? आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं, पहले से शुरू करें, पहले वाले से शुरू करें, पहले वाले से, ये वाले से, एपिडर्मल से, यहां तक का बैठा दिमाग में। आज बिल्कुल भी फाइव जी में नहीं भागने वाली हूं मैं, जितने तेजी में मैं भागते हुए पढ़ाती हूँ ना, आज बिल्कुल फाइव जी में नहीं भागने वाली, आराम आराम से पढ़ेंगे यार, बहुत टाइम है, आराम से खत्म होगा चैप्टर, पांच लेक्चर में तो पूरा चैप्टर खत्म। छोटू चैप्टर, बढ़िया चैप्टर, सटीक चैप्टर, सिंपल सॉर्टेड चैप्टर, कोई सब ब्रांचेस नहीं निकल के आती, कोई टॉपिक में से पचास सब टॉपिक नहीं निकल के आते कि एक प्रोसेस को पढ़ने गए उसके अंदर एक नया टर्म आ गया कि एम्ब्रियोनी क्या है, तो फिर एम्ब्रियोनी को पढ़ने के लिए लग गया आधा घंटा, कुछ नहीं निकल कर आएगा यहाँ ऐसा, सब बिल्कुल बेसिक बेसिक सटीक सटीक एकदम सॉर्टेड। ठीक है, ये जितनी बार मैं ये टर्म्स यूज कर रही हूँ ना, आप जब पढ़ना शुरू कर दोगे ना आगे, ठीक है, एक भी अगर आपने टिश्यू सिस्टम या एक भी अगर आपने डाइकॉट मोनोकॉट लीफ पढ़ लिया, आप समझ जाओगे सच में कितना सॉर्टेड चैप्टर है, सच में कितना सॉर्टेड चैप्टर है। सी शुरू करते हैं Epidermal tissue system से। आ जाओ भाई आ जाओ, शुरू हो गई है कहानी, इंट्रोडक्शन और सारा बेस बिल्डिंग जो भी था सब कुछ अपना हो चुका। स्टार्ट करते हैं Epidermal tissue system से। कितने सुंदर सुंदर से डायग्राम दिख रहे हैं, ऐसा लग रहा है इसको किसी ने उल्टा लटका दिया। हाँ, उल्टा लटका हुआ लग रहा है क्या? लग रहा है क्या उल्टा लटका हुआ? क्या पता भाई, देखते हैं, आ जाओ। See the epidermal tissue system, ये दोनों सेम कलर क्यों हो गए? हाँ, इतनी वैरायटी है अपने पास, नया लेके आओ कुछ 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 कुछ। हम्म, ठीक है, आइए भाई आ जाइए। द एपिडर्मल, अले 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 है, अरे फिर सेम हो गए। हम्म, अब ठीक। The epidermal tissue system forms the outermost covering of the whole plant. ठीक है, जो Epidermal tissue system होता है वो पूरे के पूरे प्लांट की आउटर मोस्ट कवरिंग को बनाता है। तो ये बात तो हमें पता है। epidermis, हमारी स्किन की epidermis जो है वो भी क्या है, ये जो हमारी स्किन है, जो हमारी एपिडर्मल लेयर है, ये क्या है, सबसे आउटर मोस्ट कवरिंग को बनाती है ना। सबसे पहले अगर कहीं जाके ऐसे बिल्कुल रगड़ने लग जाओगे अपनी बॉडी को और वो घिस जाएगी, छिल जाएगी, सबसे पहले क्या निकलेगी, यही आउटर मोस्ट स्किन सबसे पहले निकलती है, यही epidermis सबसे पहले निकलती है। तो मैम उसके लिए इतना खूंखार एग्जाम्पल लेने की क्या जरूरत थी? मैं आपको बता रही हूँ कि epidermis जो होती है वो आउटर मोस्ट होती है, चाहे आपकी हो, चाहे प्लांट की हो, चाहे किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की हो। ठीक है, तो ये जो epidermis है जो कि आउटर मोस्ट कवरिंग को बनाती है प्लांट की, ठीक है, उसके अब क्योंकि देखो प्लांट में जो ऑर्गन्स हैं दोनों साइड से हम बात करेंगे। अगर मैंने एक लीफ ले ली, ठीक है, तो लीफ का एक साइड भी होगा दूसरा साइड भी होगा, है ना, डोर्सल वेंट्रल बोलते हैं उसको, ठीक है, तो एक साइड भी होगा दूसरा साइड भी होगा। मान लो ये लीफ है, ठीक है, ये इसको मैं अंदर कर देती हूँ, इसको हम बना देते हैं ऐसे, ठीक है, ये लीफ है, ठीक।
अब इसका डोर्सल साइड भी होगा, वेंट्रल साइड, इसके लिए तो मैं एक हाथ भी काफी था, ठीक है। ये इसका डोर्सल साइड भी है, इसका वेंट्रल साइड भी है, ओके। अब इस दोनों साइड पे इसकी जो कवरिंग है वो तो किसकी बनी हुई है, epidermis की बनी हुई है। बस यही तो वो कह रहे हैं कि ये आउटर मोस्ट कवरिंग को बनाता है बाहरी तरफ से, ठीक है, दोनों तरफ से क्या बनाता है, आउटर मोस्ट कवरिंग को बनाता है। आउटर मोस्ट कवरिंग कौन सी है, कौन सी है, epidermis है। भूलोगे तो नहीं, भूलोगे तो नहीं कभी भी गलती से भी किसी भी चीज में, किसी भी ऑब्जेक्टिव में, इस चैप्टर में, क्योंकि यार यही चीजें आएंगी। अब अगर आपको लग रहा है कि मैडम कुछ बहुत बढ़िया सा, बढ़िया एकदम बिल्कुल रॉकेट साइंस सा इसके अंदर निकल के आ जाए, तो इस चैप्टर में निकलेगा ही नहीं रॉकेट साइंस यार, बेसिक बेसिक चैप्टर है। सी, तो Epidermal tissue system जो है वो क्या बनाता है, आउटर मोस्ट कवरिंग को बनाता है, सबसे बाहरी परत को बनाता है, ठीक है, पूरी की पूरी बॉडी की, ठीक, सिर्फ लीफ की नहीं, पूरी बॉडी की, स्टेम की, रूट की, लीफ की, फ्लावर की, सब की जो आउटर मोस्ट कवरिंग है वो क्या है उसकी, epidermis है। जो आउटर मोस्ट कवरिंग है वो उसकी क्या है, epidermis है। और बनी होती है किसकी, एपिडर्मल सेल की। तो उसके अंदर जो सेल पाई जाएंगी उनको भी उसी का नाम दिया जाएगा ताकि मिलते जुलते रहें दोनों। क्या नाम दिया जाएगा, एपिडर्मल सेल्स से मिलकर बनी हुई होती है। ये जो epidermis है, ये जो Epidermal tissue system है, किन सेल से मिलकर बना है, एपिडर्मल सेल्स से मिलकर बना है। एपिडर्मल सेल्स जब बहुत सारी मिल जाएंगी, ग्रुप बनाएंगी, तो वो बनाएंगी Epidermal tissue system को। बताओ कोई दिक्कत है? बहुत सारी एपिडर्मल सेल्स मिलकर बनाएंगी Epidermal tissue system को, ठीक है, कोई दिक्कत यहाँ पे? एपिडर्मल सेल्स मिलकर क्या बना रही हैं, Epidermal tissue system बना रही हैं। आगे देखते हैं और क्या क्या होगा इसके साथ। हाँ, और क्या क्या होगा इसकी रेसिपी में? सिर्फ एपिडर्मल सेल से मिलकर बन जाएगी क्या ये रेसिपी? ना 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 ना, सी एपिडर्मल सेल्स और साथ ही साथ क्या, और साथ ही साथ क्या, एपिडर्मल सेल्स के साथ stomata and then and then the epidermal appendages, जिन्हें कहते हैं, जिन्हें कहते हैं पता नहीं क्या, जिन्हें कहते हैं ट्राइकोम्स या हेयर्स। अरे वाह, रेड वाला क्या चमक रहा है, ठीक है। देखो एपिडर्मल सेल्स से मिलके बनेगा Epidermal tissue system. ये चारों क्या है, इंग्रेडिएंट्स हैं इसकी रेसिपी के, ठीक है। चार का है, तीन है, ठीक है, चार तीन जितने भी दिख रहे हैं आपको, कितने दिख रहे हैं भाई, वन टू थ्री फोर दिख रहे हैं, हाँ फोर दिख रहे हैं। क्या है ये चारों के चारों इंग्रेडिएंट्स हैं इस रेसिपी के। कौन सी रेसिपी के, Epidermal tissue system के। किस किस से मिलके बनेगा ये, एपिडर्मल सेल्स से मिलके बनेगा। एपिडर्मल सेल्स देखो यहाँ दिख रही है क्या, ये देखो एपिडर्मल सेल्स दिख रही है क्या, दिख रही है, ये देखो भाई, ये दिख रही है एपिडर्मल सेल्स। अरे यार ये तो बहुत मोटू हो गया, हम्म, ये देखो, ये दिखाई दे रही है आपको एपिडर्मल सेल्स। ये देखो, ये सारी की सारी सेल्स से मिलके बनी है ये epidermis की लेयर, ठीक है, आउटर मोस्ट कवरिंग। ये एपिडर्मल सेल्स से मिलके बनी है आउटर मोस्ट कवरिंग। लेकिन क्या सिर्फ इन एपिडर्मल सेल्स से ही बन गई है? नहीं, और भी कुछ है, और भी कुछ है। क्या है? ये आसान तरीका था इसको पूरे हाईलाइट करने का। सी डन, ये क्या हो गई? Epidermal cells. Okay, epidermal cells के अलावा देखो यहां पर, देखो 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 ये क्या पाया जा रहा है, ये तो वही है जो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं मैम, बीन शेप्ड कुछ कुछ पढ़ते आ रहे हो। क्या है ये? स्टोमेटा। फोटोसिंथेसिस में पढ़ते हो ना, stomatal pore, guard, guard cells, ठीक है, किडनी बीन शेप्ड, ये सब जो पढ़ा है ना बचपन से, ये देखो ये वही स्टोमेटा है, ये वही स्टोमेटा है, ये वही एपिडर्मल सेल्स के अंदर बीच में पाए जा रहे हैं भाई स्टोमेटा, ठीक है। Epidermal tissue system किस किस से मिलके बना? एपिडर्मल सेल्स से मिलके बना, स्टोमेटा से मिलके बना। नंबर डाल देते हैं इसके ऊपर वन टू, ये तो वन लग ही नहीं रहा, ये तो वन लग ही नहीं रहा, वन, ठीक है। एपिडर्मल सेल सबसे पहले होनी चाहिए Epidermal tissue system में, फिर होना चाहिए स्टोमेटा। फिर अगर मैं बात करूं, ये देखो एपिडर्मल अपेंडेजेस, ये जो एपिडर्मल अपेंडेजेस हैं ये क्या है? ये जो एपिडर्मल अपेंडेजेस दिख रहे हैं ये क्या है? They are nothing. In epidermal appendages को ही कहते हैं क्या? ट्राइकोम्स, ट्राइकोम्स या हेयर्स, ठीक है, ट्राइकोम्स या हेयर्स। अगर स्टेम के होंगे तो स्टेम हेयर्स, रूट पे होंगे तो रूट हेयर्स, लीफ पे होंगे तो लीफ हेयर्स, ठीक है। क्या कहलाएंगे ये? ट्राइकोम्स या हेयर्स। ओके, ये हो गए ट्राइकोम्स या हेयर्स, जिन्हें कहते हैं एपिडर्मल अपेंडेजेस, मतलब epidermis से निकले हुए अपेंडेजेस, epidermis से निकले हुए कुछ उभरे हुए हिस्से, ठीक है, epidermis से निकले हुए। तो ये हो गए एपिडर्मल अपेंडेजेस और स्टोमेटा और एपिडर्मल सेल। इन तीन चीजों से मिलके बना है क्या? इन तीन चीजों से मिलके बना है Epidermal tissue system. इन तीन चीजों से मिलके बना है एपिडर्मल सेल, स्टोमेटा और एपिडर्मल अपेंडेजेस। इन एपिडर्मल अपेंडेजेस को कहते क्या है? ट्राइकोम्स या फिर हेयर्स, ठीक है। Epidermal tissue system की रेसिपी खत्म, आगे बढ़ जाऊं। ये बार बार दोनों सेम कलर क्यों हो जाते हैं यार, क्या कनेक्शन है इनका? हाँ, तो the epidermis is the outermost layer of the primary plant body. Epidermis जो होती है वो पूरी जो प्राइमरी प्लांट बॉडी है ना, उस पूरी पूरी की पूरी प्लांट बॉडी की आउटरमोस्ट लेयर होती है epidermis, ठीक है। And it is made up of elongated compactly arranged cells which form a continuous layer. और ये जो Epidermal tissue system की जो पूरी की पूरी लेयरिंग है ना, आउटर मोस्ट लेयरिंग, ये जो मैंने यहाँ पर इतनी मेहनत से हाईलाइट की है रेड रेड रेड, ठीक है, ट्राइकोम्स हटा देती हूँ मैं यहाँ से।
ट्राइकोम्स को अपन ग्रीन कर देते हैं, ग्रीन तो वो पहले से ही थे, हाँ फिर भी कर दिया अपन ने। चलो ये देखो, ये जो आपको यहाँ पर इलोंगेटेड और कॉम्पैक्टली अरेंज, ठीक है, बिल्कुल देखो एकदम लाइन से एक दूसरे से अरेंज दिख रही है ये सेल्स, बिल्कुल एक दूसरे से चिपकी हुई चिपकी हुई और प्रॉपरली अरेंज्ड, एकदम प्रॉपर सीक्वेंस में अरेंज्ड है ये सारी की सारी सेल्स, ठीक है। कैसी सेल्स हैं? इलोंगेटेड सेल्स हैं। इन सेल्स का ये जो यहाँ पर आपको नेचर बताया जा रहा है कि किस तरह की सेल्स हैं, ये इंपॉर्टेंट है। इस नेचर को भाई ध्यान से देखना। इलोंगेटेड सेल्स है, कैसी है? कॉम्पैक्टली अरेंज्ड, ठीक है। It is made up of elongated and compactly arranged cells which form a continuous layer, जो सब मिलके बनाती हैं क्या, एक कंटिन्यूअस लेयर को बनाती हैं। दिख रही है ना कंटिन्यूअस लेयर? बताओ कंटिन्यूअस लेयर दिख रही है या नहीं? ऐसा तो नहीं है ना कि बीच में एक लेयर, एक सेल है, दूसरी सेल बहुत दूरी पे है, बीच में कोई गैप है, फिर तीसरी सेल जो है वो बहुत बड़ी है, फिर चौथी जो है वो बहुत छोटी है, ऐसा कुछ दिख रहा है क्या? इरेगुलर सा कोई शेप नजर आ रहा है क्या? बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। जो एपिडर्मल सेल्स का अरेंजमेंट है वो काफी अरेंज्ड होता है, काफी सीक्वेंस में होता है। होता है कैसी? इलोंगेटेड सेल्स से मिलके बनता है, कॉम्पैक्टली अरेंज्ड होती है वो, बिल्कुल एक दूसरे से बिल्कुल धसी हुई चिपकी हुई, प्रॉपरली अरेंज्ड, और बनाती है कंटिन्यूअस लेयर को। ये नेचर आपको याद रखना है, ये नेचर है epidermis का, ये नेचर आपको याद रखना है। This is the nature of epidermal arrangement, ठीक है। चलो यहां तक इस स्लाइड पे जितनी चीजें हैं सब कुछ बैठ गई दिमाग में, आगे बढ़ जाएं। यहां तक का क्लियर है। Epidermal tissue system बनता है एपिडर्मल सेल से, स्टोमेटा से और एपिडर्मल अपेंडेजेस से, जिन्हें कहते हैं ट्राइकोम्स भी और हेयर्स भी, ठीक है। epidermis जो होती है वो आउटर मोस्ट लेयर होती है प्राइमरी प्लांट बॉडी की, चाहे वो रूट हो, चाहे स्टेम हो, चाहे लीफ हो, ठीक। और ये बनी होती है किसकी? इलोंगेटेड कॉम्पैक्टली अरेंज्ड सेल्स की, जो मिलकर बनाती हैं एक कंटिन्यूअस लेयर को। दिख रहा है सब कुछ जैसा लिखा गया है बिल्कुल वैसा ही दिखाई दे रहा है या नहीं? हाँ, अंदर का नहीं पढ़ रहे हम अभी, जैसा लिखा हुआ है वैसा ही दिख रहा है या नहीं बता दो जरा। इतनी चीजें बैठ चुकी हैं दिमाग में, आगे बढ़ रही हूं अब मैं। चलो सी नेक्स्ट देखते हैं। Epidermis is usually single layered. Epidermis usually होती कैसी है? सिंगल लेयर्ड होती है, है ना। इसकी नंबर ऑफ लेयर्स के बारे में अगर आपसे कोई पूछेगा कि भाई नंबर ऑफ लेयर्स कितनी होती है इसकी, मल्टीपल लेयर्स की बनी है क्या? ना ना ना, it is usually single layered, ठीक है। पूरा क्यों कर रही हूं मैं, आधा आधा करते हैं, सिंगल लेयर्ड, ठीक है। हाँ ये बढ़िया है। कैसी होती है? सिंगल लेयर्ड होती है, okay. Epidermal cells are parenchymatous with a small amount of cytoplasm lining the cell wall and a large vacuole. ठीक है, अब ये जो नए नए टर्म्स आ रहे हैं ना, अब इनको ध्यान से सुनना। कौन से नए टर्म आए? जैसे यहाँ आपसे बोला गया कि भाई सिंगल लेयर होती है, तो ये तो कोई नया टर्म नहीं है। ये देखो पैरेन्काइमेटस, ठीक, साइटोप्लाज्म वैक्यूल तो आपको पता ही है। ये टर्म देखना, एपिडर्मल सेल्स कैसी होती हैं? पैरेन्काइमेटस। ये चीजें जो मैं यहाँ पर आपको हाईलाइट करके बता रही हूँ, ये आपको कहीं भी देखने को मिल जाएंगी, ऑब्जेक्टिव्स में मिल जाएंगी, ठीक है। ये आपको असर्शन रीजन में इस तरीके से कहीं ना कहीं इनमें हेर फेर करके जो है रीजन को गलत बना दिया जाएगा या असर्शन को गलत बना दिया जाएगा। ये जितनी भी चीजें यहाँ पर हाईलाइट हो रही है ना, ये सब साज सज्जा के लिए नहीं हो रही है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखो एपिडर्मल सेल्स जो होती हैं वो कैसी होती हैं? पैरेन्काइमेटस होती हैं, ठीक है। पैरेन्काइमेटस सेल्स होती हैं epidermis की, जो आपने अभी देखी, और उनके अंदर होता है क्या? इंटरनल स्ट्रक्चर की स्टडी कर रहे हो ना, तो सेल्स का भी तो इंटरनल स्ट्रक्चर पढ़ोगे। हाँ, इनके अंदर होता है क्या? स्मॉल अमाउंट ऑफ साइटोप्लाज्म। ये जो पैरेन्काइमेटस सेल्स हैं, epidermis की जो सेल्स बनी हुई है ना, जो आपने अभी देखा कि अरेंज कैसे हैं, कॉम्पैक्टली अरेंज्ड हैं और कंटिन्यूअस लेयर बना रही हैं और एक सिंगल लेयर होती है epidermis की, तो उसके अंदर जो सेल्स हैं, अब आप उन सेल्स का नेचर पढ़ रहे हो। सी, अब आप इन एपिडर्मल सेल्स का नेचर पढ़ रहे हो। ये होती हैं कैसी सेल्स? पैरेन्काइमेटस सेल्स होती हैं। सॉरी, देखो ये सारी सेल्स कैसी होती हैं? पैरेन्काइमेटस सेल्स होती हैं। इनके अंदर साइटोप्लाज्म कैसा होता है? बिल्कुल स्मॉल अमाउंट ऑफ साइटोप्लाज्म इनके अंदर होता है, जो कि सेल वॉल को पूरी तरीके से लाइन करता है और एक लार्ज वैक्यूल होता है, ठीक है। स्मॉल अमाउंट ऑफ साइटोप्लाज्म, ठीक, lining the cell wall and a large vacuole. अब आपको पता है प्लांट सेल है तो उसमें लार्ज वैक्यूल तो मैम होना ही था, सबसे बड़ा तो उस सेल में क्या होता है? वैक्यूल ही होता है, तो इसको तो होना ही था, साइटोप्लाज्म को भी होना ही था, सेल वॉल को भी होना ही था, क्योंकि प्लांट सेल है। बस आपको ध्यान क्या रखना है, ये जो मैंने हाईलाइट किया है कि एपिडर्मल सेल में कौन सी वाली सेल्स पाई जाती हैं, पैरेन्काइमेटस सेल्स पाई जाती हैं, ठीक है, ये याद रखना है बस। क्या हो गया सबसे important, that epidermal cells are parenchymatous, have a small amount of cytoplasm lining the cell wall and a large vacuole, ठीक, ये हो गई कहानी इसकी। नेक्स्ट देखते हैं, सी नेक्स्ट देखते हैं, आ जाओ। The outside of the epidermis is often covered with a waxy thick layer called the cuticle. Cuticle क्या है? क्यूटिकल क्या है? देखो इसकी तारीफ में लिखे गए हैं कुछ शब्द, क्यूटिकल की तारीफ में लिखे गए हैं कुछ शब्द, that it is a waxy thick layer, ठीक है। ये जो इन्हें क्या कहते हैं, क्या कहते हैं इन्हें हिंदी में, क्या कहते हैं इन्हें? विशेषण। हाँ, ये जो इसकी तारीफ में लिखे गए हैं कुछ शब्द, किसकी तारीफ में? क्यूटिकल की तारीफ में, कि ये कैसी लेयर होती है, एक वैक्सी थिक लेयर होती है, ठीक। कहाँ पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है, यही तो बता रहे थे मैडम, आपने ध्यान नहीं दिया, आप तारीफ पे चले गए। हाँ देखो, it is the outside of the epidermis which is covered with cuticle, ठीक। ये देखो, यहां देखो, यहां देखो, यहां दिखाई देगी, यहां दिखाई देगी, बिल्कुल एक जेल लाइक, ऐसा लगेगा जैसे किसी जेल की कवरिंग है, ऐसा लगेगा जैसे किसी जेल की लेयर है। सी ये देखो epidermis दिख रही है और बोला कहाँ है कि उसके आउटसाइड पर होगी, ठीक है, कहाँ होगी? epidermis के आउटसाइड पर। तो देखो ये तो दिख रही है आपको compactly arranged cells of epidermis, है ना, जो बिल्कुल बाहरी है। उसके भी ऊपर दिख रही है क्या, एक वैक्सी सब्सटेंस की लेयर, एक वैक्सी सब्सटेंस से epidermis जो है वो क्या है, घिरी हुई है पूरी तरह से। और ये वैक्सी सब्सटेंस की लेयर, ये देखो, ये देखो, ये वैक्सी सब्सटेंस की जो ये लेयर दिखा रहे हैं ना, ये आपको, ये खाली डब्बा नहीं है, ये आपको एक ट्रांसपेरेंट जेल जैसी लेयर दिखा रहे हैं ये आपको। सी ये देखो, ये जो आपको लेयर दिखा रहे हैं यहाँ पर, दिस इज द क्यूटिकल. ये जो लेयर्स यहाँ पर आपको विजिबल है जो कि epidermis को बाहर तरफ से, ठीक है, बाहरी तरफ से पूरी तरह से, जो उसके आउटर मोस्ट सरफेस को पूरी तरह से कवर किए हुए है, और वो क्या है, वो है क्यूटिकल। क्यूटिकल की तारीफ में दो शब्द कहेंगे तो क्या कहेंगे कि वैक्सी थिक लेयर। क्या कहोगे दो शब्द क्यूटिकल की तारीफ में? वैक्सी थिक लेयर होती है ये, जो कि epidermis को बाहर तरफ से पूरी तरह से घेर के रखती है, कवर करके रखती है, ढांक देती है उसको, ठीक है। And this is called as cuticle, ठीक है। आप बोलोगे मैडम इतना कर रही है तो कर क्यों रही है, कोई मकसद होगा इसका? कोई मकसद तो होगा इसका इतना सब कुछ करने का? बिल्कुल है भाई, बिल्कुल है। बिना मकसद के कोई काम क्यों करेगी वो, फालतू नहीं है। See it is, it is here to prevent the loss of water. Function क्या है उसका, क्यों पाई जा रही है वो, क्यों घेर के रख रही है epidermis को? ताकि वो लॉस ऑफ वाटर को प्रिवेंट कर सके, एक्सेस वाटर जितना भी लूज हो रहा है उसको क्या कर सके, ये रोक सके। तो फंक्शन क्या है, to prevent the loss of water. किसका फंक्शन? क्यूटिकल का। क्यूटिकल की तारीफ में दो शब्द, that it is the waxy thick layer, ठीक है। कहां पाई जाती है? epidermis को बाहर तरफ से पूरी की पूरी घेर के रखती है, सराउंड करके रखती है, कवर करके रखती है, ढांक देती है, परत बना देती है उसके ऊपर, ठीक है। क्यों बनाती है? ताकि वो पानी का जो बर्बादी हो रही है ना, जो तुम लोग करते हो, नल खुला छोड़ देते हो, ठीक है। अब ये लोग नल तो खुले नहीं छोड़ते, पर इनके बॉडी सरफेस से बहुत ज्यादा पानी ना उड़ जाए, उस लॉस ऑफ वाटर को प्रिवेंट करने के लिए ये पाई जाती है। कौन पाई जाती है? क्यूटिकल। आपके घर में कौन पाया जाता है पानी की बर्बादी को रोकने के लिए? बताओ जरा, बताओ जरा, आपके घर में कौन रोकता है पानी की बर्बादी? हाँ, आप तो नहीं रोकते, आप तो बर्बाद करते हो, रोकने वाली तो मम्मी होती है बेटा। सी ये देखो, ये जो क्यूटिकल की कहानी आपने इतनी छोटी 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 सी दो लाइन में पढ़ ली है ना, ये इंपॉर्टेंट है, इसको जरा मार्क कर लो। क्यूटिकल की कहानी, उसके बारे में, उसकी लोकेशन के कहाँ पाई जाती है, epidermis के कवरिंग, ठीक है, epidermis के ऊपर कवर करती है। कैसी होती है? दो शब्द, वैक्सी और थिक होती है, ठीक है। क्या कहलाती है? क्यूटिकल कहलाती है। क्यों होती है? ताकि लॉस ऑफ वाटर को रोक सके, प्रिवेंट कर सके, ठीक है। अब अगर बात करें कि भाई ये सबके पास नहीं होती इंपॉर्टेंट, इतनी इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है, क्योंकि सबको इस चीज की जरूरत नहीं है, सबको इस चीज की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो कहां पर ये नहीं होती है? तो it is absent in roots. Cuticle कहां नहीं होती? रूट्स में नहीं होती। अब जरा सोचो, अब जरा सोचो कि रूट्स में क्यों नहीं होती। सोच के देखो रूट्स में क्यों नहीं होती। अगर रूट्स पे भी लेयरिंग लगा दोगे तो रूट्स को दिक्कत नहीं होगी। रूट्स का तो काम ही है पानी के साथ खेलना, रूट्स का तो काम ही है ना पानी के साथ खेलना। रूट के ऊपर भी अगर ये लेयर लगा दोगे तो उसको दिक्कत नहीं होगी अपना फंक्शन परफॉर्म करने में। हाँ, रूट्स का काम ही क्या है? पानी के साथ ही तो खेलना है उनको, उनकी तो पूरी फंक्शनिंग ही पानी पर डिपेंड करती है। उनको क्यों कवरिंग दे रहे हो यार वैक्सी थिक? हाँ, उन्हें जरूरत नहीं है। तो cuticle is absent in roots, ठीक है। बहुत ज्यादा डिटेल पे नहीं गए अपन क्योंकि अभी अपन रूट नहीं पढ़ रहे, ठीक। बिल्कुल फोकस रखना अपने आप को। एक बार इस सुंदर से डायग्राम को देख लेते हैं जो कि बहुत कुछ कहना चाह रहा है आपसे चिल्ला चिल्ला के, चीख चीख के, जो कि कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है। अभी आपको नेक्स्ट जो मैं पढ़ाऊंगी उसमें ये सारे टर्म्स यूज हो जाएंगे, ठीक है। तो एक बार देख लेते हैं। अभी हमने क्या देखा कि जो एपिडर्मल सेल्स होती हैं वो कैसी होती हैं बेटा? पैरेन्काइमेटस सेल्स होती हैं। क्या क्या होता है उनके अंदर? उनके अंदर होता है मैम एक बहुत बड़ा सा वैक्यूल जो कि होना ही था क्योंकि प्लांट सेल है, और होती है सेल वॉल, वो भी होनी ही थी क्योंकि प्लांट सेल है, और होता है क्या? और होता है कुछ एक नया, क्या? पैरेन्काइमेटस सेल्स हैं, ठीक है। हाँ, ये याद रखना है मैम, ये याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो epidermis की जो लेयर है, ये देखो, ये अपर epidermis और ये लोअर epidermis, दो होंगी ना, ऑब्वियसली बात है। मैंने क्या बताया आपको, डोर्सल साइड वेंट्रल साइड दोनों है, तो एक ऊपर वाली जो epidermis होगी वो भी होगी और एक नीचे वाली जो epidermis है वो भी होगी। तो epidermis दोनों तरफ से कवर कर रही है ना, आउटर पूरी लेयर कवर कर रही है वो, तो अपर epidermis भी होगी और लोअर epidermis भी होगी, ठीक। अपर epidermis लोअर epidermis दोनों को बाहर तरफ से कवर करके रख रही है क्यूटिकल, तो वो पाई जा रही है। ये हो गया इसका लेबलिंग। और इसके अलावा बीच वाली जो कहानी है वो अभी अपन नहीं जाते हैं। साथ ही साथ इसमें पाई जा रही है क्या? गार्ड सेल, स्टोमेटा, स्टोमा, ठीक है। सेल के अंदर की कहानी देखें तो क्लोरोप्लास्ट है, वैक्यूल है, न्यूक्लियस है, सेल वॉल है, साइटोप्लाज्म है। होना ही था, कौन सी नई बात है, होना ही था, कौन सी नई बात है मैम। सेल में, प्लांट सेल में ये सब तो होता ही है। आगे बढ़े, आगे बढ़े। See, stomata are structures present in the epidermis of leaves. Stomata वो स्ट्रक्चर्स हैं जो कि प्रेजेंट होते हैं कहां पर? लीव्स की epidermis पर। स्टोमेटा कौन से स्ट्रक्चर्स हैं? यही जो आपको दिख रहे हैं, ठीक है। ये तो दिख रहे हैं मैम, पर ये क्या है? ये क्या है? डोले शोले बनाए कभी? बताओ, डोले शोले बनाए कभी? डंबल उठाए कभी? कभी देखे डंबल? हाँ, हमें कहाँ टाइम मिलता है मैम, हम तो बिल्कुल ऐसी, मतलब हमारी तो इतनी बिल्कुल स्ट्रिक्ट रूटीन है, टाइट हम लोग का शेड्यूल चलता है, हम तो बेचारे इतनी मेहनत से पढ़ने वाले, हम कहाँ जिम विम जाते हैं, हम कहाँ कोई एक्सरसाइज करते हैं। हाँ, पर सुना तो सबने है तुमने, ऐसा कोई नहीं होगा जो मना कर दे मुझसे कि मैम हमें डंबल का शेप नहीं पता। ठीक है, क्या होता है डंबल के शेप में? एक कुछ ऐसा गोलू बनाओ, एक और कुछ ऐसा गोलू बनाओ और दोनों गोलू को ऐसे जोड़ दो, यही तो होता है डंबल। बताओ, ऐसा ही कुछ होता है ना डंबल, ऐसे ही कुछ डंबल होता है, बताओ होता है या नहीं होता है? ऐसे ही होता है ना, ऐसा ही कुछ शेप यहां पर दिख रहा है, ऐसे ही कुछ शेप यहां पर दिख रहा है। और यहां पर कैसा दिख रहा है? यहां पर दिख रहा है मैम दो राजमा के दाने, एक रहा राजमा ये वाला और एक रहा राजमा ये वाला, बताओ दिख रहा है? ऐसे ही कुछ शेप नजर आ रहा है। ये आपको क्या नजर आ रहे हैं? दो राजमा है और ये नजर आ रहे हैं मैम दो डंबल है। ठीक है, तो बस जो आप सोच रहे हो बिल्कुल सही सोच रहे हो। ठीक है, दो राजमा दो डंबल। अब इनकी कहानी में क्या रोल है, क्यों अपन इसको देख रहे हैं, आ जाओ पहले डील कर लेते हैं इसके साथ। स्टोमेटा क्या है? स्टोमेटा वो स्ट्रक्चर्स हैं जो कि लीव्स की epidermis पे पाए जाते हैं। हमने देखा ना अभी Epidermal tissue system के अंदर क्या क्या था, एपिडर्मल सेल्स थी जिनके बारे में हमने पढ़ लिया, और क्या थे? स्टोमेटा, और क्या थे? एपिडर्मल अपेंडेजेस। तो वन बाय वन तीनों को पढ़ना था। एपिडर्मल सेल्स पढ़ लिया, एपिडर्मल सेल्स पढ़ लिया, आप क्या पढ़ोगे? स्टोमेटा। फिर क्या पढ़ोगे इसके बाद? एपिडर्मल अपेंडेजेस, मतलब ट्राइकोम्स और हेयर्स, राइट। चलो पहले स्टोमेटा देख लेते हैं। स्टोमेटा वो स्ट्रक्चर्स होते हैं जो epidermis पे पाए जाते हैं लीव्स की। ठीक है, किसकी? लीव्स की। ध्यान देना, सब पे मत चिपका देना कि मैम सबकी epidermis में, लीव्स की epidermis में पाए जा रहे हैं। ठीक है, stomata regulate the process of transpiration and gaseous exchange. Stomata जो होते हैं वो क्या करते हैं? ट्रांसपिरेशन की प्रोसेस और गैसियस एक्सचेंज की प्रोसेस दोनों को रेगुलेट करते हैं। ठीक है, ट्रांसपिरेशन में और गैसियस एक्सचेंज में, ठीक है, ये हेल्प करते हैं। कौन? Stomatas. Each stoma Each stoma is composed of two bean shaped cells. ये देखो बीन शेप्ड सेल्स दिख रही हैं जिन्हें कहते हैं गार्ड सेल्स, ठीक है, which enclose stomatal pore. ये देखो, ये जो बीन शेप्ड सेल्स हैं इनके बीच में ये जो पोर है ये कौन सा है? ये जो बीच में पोर है ये कौन सा है? स्टोमेटल पोर। ये जो बीच में पोर है ये कौन सा है? स्टोमेटल पोर। ये देखो, ये जो दोनों बीन शेप्ड सेल्स हैं ये क्या है? गार्ड सेल्स। और इनके बीच में जो इन्होंने पोर को कवर करके रखा हुआ है, बना के रखा हुआ है, this is the stomatal pore. क्या है ये? स्टोमेटल पोर, ठीक है। और यहाँ पर जो आसपास जिसके जिस स्ट्रक्चर में ये प्रेजेंट है, ये स्ट्रक्चर कौन सा है? ये वाला green structure, this is the chloroplast, ठीक है। अरे this is the subsidiary cell, ठीक है। ये जो स्ट्रक्चर है ना ये वाला, इसको ना हम शेप यूज कर लेते हैं, सी ये वाला, हाँ सी ये जो स्ट्रक्चर है ना, ये वाला, ठीक है, ये वाला स्ट्रक्चर जिसके अंदर ये गार्ड सेल्स पाई जा रही है, ठीक है, जिसके अंदर ये गार्ड सेल्स पाई जा रही है, ये वाला पूरा का पूरा पोर्शन, ठीक है, ये पूरा का पूरा पोर्शन क्या है, ये है सब्सिडियरी सेल्स। ये क्या है, सब्सिडियरी सेल्स, ठीक। अब ये क्या है अभी देखते हैं, ठीक। इसके बाद वाली जो पूरी की पूरी आसपास आपको सेल्स नजर आ रही है वो तो आपकी एपिडर्मल सेल्स हैं ही, जिनके बीच में स्टोमेटल पोर है, है ना, जिनके बीच में स्टोमेटा है, तो ये तो एपिडर्मल सेल्स हैं ही। बच क्या गया कि ये जो आपको इसके अंदर सेल्स जो दो बीन शेप सेल्स नजर आ रही हैं आपको, जिन्हें आपने क्या कहा है, जिन्हें आपने गार्ड सेल्स कहा है, इन गार्ड सेल्स के अंदर ये जो आपको रीजन्स नजर आ रहे हैं ना, ये रीजन्स, ठीक है, ये अलग अलग स्पॉट्स आपको नजर आ रहे हैं, ये स्पॉट्स क्या हैं, दे आर द क्लोरोप्लास्ट. ये जो स्पॉट्स आपको नजर आ रहे हैं ये हैं क्लोरोप्लास्ट। सी अब ये जो सेम टू सेम लेबलिंग्स हैं ये यहां पर भी अप्लाई होंगी। अब सोचो कि ये दोनों डायग्राम्स अलग क्यों हैं। पांच सेकंड का गैप दे रही हूं, फटाफट से बताओ ये दोनों डायग्राम्स एक दूसरे से अलग क्यों हैं। आंसर हमेशा स्क्रीन पर लिखा ही होता है, कभी भी ऐसा नहीं होता कि मैडम बहुत रॉकेट साइंस पूछ लें। जल्दी से बताओ ये दोनों डायग्राम एक दूसरे से अलग क्यों है, कौन सा किस केस में पाया जाएगा। आप लोग कितने अटेंटिवली क्लास को अटेंड कर रहे हो, फटाफट से बताओ कमेंट बॉक्स में कि कौन सा किसके अंदर पाया जाएगा, जल्दी से बताओ। चलो देखते हैं। सी ये नेक्स्ट लाइन देखी थी किसी ने? <coughs> ये नेक्स्ट लाइन देखी थी किसी ने? See in grasses the guard cells are dumbbell shaped. Dumbbell shape की होती है क्या? ग्रासेस के अंदर ये जो गार्ड सेल्स हैं वो डम्बल शेप की होती हैं, और आपको जो बाकी सब जगह देखने को मिलती हैं वो कैसी मिलती हैं, बीन शेप्ड, है ना, किडनी बीन शेप्ड, ठीक। देखो हर एक स्टोमा में स्टोमेटा का स्ट्रक्चर पढ़ रहे हो ना, हर एक स्टोमा जो होता है वो किसका बना होता है, दो बीन शेप्ड सेल्स का बना होता है। ये दिख गई दो बीन शेप्ड सेल्स, ठीक है। इस दोनों बीन शेप्ड सेल्स को कहते हैं क्या, गार्ड सेल्स, ठीक है, गार्ड सेल्स कहते हैं। इनके अंदर होती है क्या, स्टोमेटल पोर, ठीक है, स्टोमेटल पोर है, ठीक। अब यही जो गार्ड सेल्स जब ग्रासेस में पाई जाती हैं तो ग्रासेस में ये होती हैं डम्बल शेप्ड, जैसे यहां दिख रही हैं, लेकिन बाकी सब कुछ सेम है, ठीक है, बस ये शेप बदला है। ये देखो ये डम्बल शेप्ड है, बीच में जो पोर है, ठीक है, बीच में जो पोर है वो क्या है, स्टोमेटल पोर, <coughs> ठीक है। ये जो पाई जा रही है यहाँ पर ये, ठीक है, ये जो डम्बल शेप्ड सेल्स हैं ये क्या है, गार्ड सेल्स ही हैं अभी भी, ठीक है। ये देखो ये सब्सिडियरी सेल्स है गार्ड सेल्स के आसपास जो है, ठीक है, जो गार्ड सेल्स को घेरे हुए हैं। यहाँ भी ऐसी कहानी थी, सब्सिडियरी सेल वो जो येलो वाला रीजन मैंने बनाया था, ठीक। इसके अलावा ये उसके बाहर वाला पूरा का पूरा रीजन क्या है, उसकी एपिडर्मल सेल है, ठीक। उसके बाहर वाला पूरा रीजन क्या है, उसकी एपिडर्मल सेल है, ठीक है। ये तीन लेबलिंग्स इसकी कॉमन है, बस आपको ये याद रखना है कि ये जो स्टोमेटा है, ठीक है, जनरली जो आप पढ़ते आए हो किडनी बीन का पढ़ते आए हो वही है, बस ग्रासेस में इनका शेप जो है वो बदल जाता है, जो हो जाता है डम्बल शेप्ड, ठीक है। ग्रासेस में कैसा हो जाता है, डम्बल शेप हो जाता है, ठीक, बस शेप का याद रखना। आगे बढ़ जाए, आगे बढ़ जाए। See the outer wall of the guard cells, the outer wall of the guard cells away from the stomatal pore are thin and inner walls, इसको ऐसे हाईलाइट कर लो, देखो आउटर वॉल्स थिन और इनर वॉल्स हाईली थिकन्ड, ठीक है, ऐसे हाईलाइट करो। सी आउटर वॉल्स कैसी हैं, बहुत थिन है, ठीक है, गार्ड सेल्स की आउटर वॉल्स कैसी हैं, बहुत ही थिन, क्यों, ठीक है, और कहां पर ये पाई जा रही है आउटर वॉल्स, जो गार्ड सेल्स की बात कर रहे हैं, स्टोमेटल पोर से दूर बाहर की तरफ, ठीक है, और जो इनर वॉल्स हैं स्टोमेटल पोर से अंदर की तरफ, वो हाईली थिकन्ड होती हैं, बहुत ज्यादा मोटी वॉल्स होती हैं, ठीक है। The guard cells possess chloroplast and regulate the opening and closing of stomata. जो गार्ड सेल्स हैं उनके अंदर जो मैंने स्पॉट्स आपको अभी दिखाए थे उसमें क्या होते हैं, क्लोरोप्लास्ट होते हैं। ये क्लोरोप्लास्ट ही क्या करते हैं, स्टोमेटा की ओपनिंग और क्लोजिंग को, गार्ड सेल्स को ओपन और क्लोज करने पे हेल्प करते हैं। कौन हेल्प करते हैं, कौन रेगुलेट करते हैं इस मैकेनिज्म को कि कब ओपन करना है कब क्लोज करना है, इस मैकेनिज्म को रेगुलेट करते हैं यही क्लोरोप्लास्ट जो पाए जाते हैं गार्ड सेल में, अलग अलग स्पॉट्स अभी आपने देखे थे, ठीक है, ये क्लोरोप्लास्ट रेगुलेट करते हैं। Sometimes a few epidermal cells in the vicinity of the guard cells become specialized in their shape and size are known as subsidiary cells. कई बार जो कुछ एपिडर्मल सेल्स हैं, जो कि ये जो vicinity of the guard cells, ठीक है, vicinity of the guard cells का मतलब क्या है, ये यहाँ पर ये जो गार्ड सेल्स हैं, ठीक है, इनके आसपास वाले पूरे एरिया में, ठीक है, जैसे विसिनिटी का मतलब क्या होता है, जैसे अगर यहाँ पर मैं पाई जा रही हूँ तो ये मेरे आसपास ये जितना भी पूरा एरिया है, ठीक है, मेरे आसपास का, सिर्फ आसपास का, दूर दूर तक का नहीं, ठीक है, मेरे दूर दूर तक जितना भी एरिया, ये नहीं कहा मैंने, मेरे आसपास का जितना भी एरिया वो क्या कहलाएगी, मेरी विसिनिटी कहलाएगी, ठीक है। तो सिमिलरली गार्ड सेल्स की विसिनिटी में जितना भी पूरा का पूरा एरिया है, वो पूरी जो पोर्शन है, वो जो पूरा जोन है, वो क्या कहलाता है, सब्सिडरी सेल कहलाता है। क्या कहलाता है, सब्सिडरी सेल्स कहलाता है। अभी लेबल किया अपन ने, ठीक है। गार्ड सेल्स के अंदर क्या होते हैं, क्लोरोप्लास्ट होते हैं, रेगुलेट करते हैं कि स्टोमेटा कब ओपन करना कब क्लोज करना है। स्टोमेटल अपर्चर जो है, ठीक है, स्टोमेटल अपर्चर जो है, जो स्टोमेटल पोर जो है, guard cells and the surrounding subsidiary cells are together called as stomatal apparatus. कौन कौन आया स्टोमेटल अपैरेटस के अंदर? सबसे पहले तो बीच में जो वो पोर है, ये देखो इस तरह से बनाते हैं इसको। सबसे पहले तो स्टोमेटल पोर की अगर हम बात करें, देखो ऐसे बनाते हैं, हाँ अभी ठीक है, ये क्या हुआ? हाँ अभी ठीक है ना। देखो ये बन गई दो गार्ड सेल्स, इनके बीच में हो गया क्या, पूरा का पूरा स्टोमेटल पोर, है ना। ये पूरा का पूरा जो रीजन है बीच में येलो, ये पूरे क्या है, स्टोमेटल पोर, ठीक है। ये अब इस स्टोमेटल पोर के अलावा भी अगर मैं एक रीजन डिफाइन करना चाहूं, कौन सा रीजन होगा वो, ये पूरा, ये देखो पूरा बता रही हूं मैं आपको, जिसके अंदर गार्ड सेल्स का जो इनका शेप है वो भी है और उसके बाहर वाला शेप भी है, ठीक है, ये शेप। अब देखो इसको, यहां से गार्ड सेल्स को हम थोड़ा सा और हाईलाइट कर देते हैं। देखो ये गार्ड सेल्स, ओके, चलो लेबल करते हैं इसको सी। ये क्या है दोनों गार्ड सेल्स, है ना, गार्ड सेल्स। ये क्या है, स्टोमेटल पोर। और ये क्या है, पूरा का पूरा जो आपको रीजन नजर आ रहा है गार्ड सेल्स के अलावा वाला पूरा जो आपको रीजन नजर आ रहा है वो पूरा रीजन क्या है, this is the, this is the subsidiary cell, ठीक है। ये क्या है, सब्सिडियरी सेल्स। अब आप समझो कि स्टोमेटल पोर या स्टोमेटल अपर्चर, गार्ड सेल और सब्सिडियरी सेल, इन सबसे मिलके जो ये पूरा का पूरा रीजन बना है ये कहलाता है स्टोमेटल अपैरेटस। ये क्या कहलाता है, स्टोमेटल अपैरेटस कहलाता है। बताओ कोई दिक्कत है इसके अंदर, कोई दिक्कत है इसके अंदर? साथ साथ आप लोग बनाते हो या नहीं बनाते हो यार, ये बताओ। आप लोग साथ साथ में ड्रॉ करते भी हो या नहीं? आज व्हाइट से हाईलाइट करके देखें कैसा लगता है। अरे वाह यार, हाँ अच्छा लग रहा है ये तो। चलो आप लोग साथ साथ में बनाते हो या नहीं ये बताओ। Stomatal apparatus, see stomatal pore है उसके अंदर, उसके अंदर गार्ड सेल्स हैं, उसके अंदर सब्सिडियरी सेल्स हैं, बस ये तीन चीजें आती हैं स्टोमेटल अपैरेटस के अंदर, ठीक। चलो डन है यहां तक, आगे बढ़ू।
आगे बढ़ जाऊं क्या यार, बताते नहीं हो तुम लोग। हाँ, टन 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 टन। चलो नेक्स्ट देखते हैं। क्या ये तो मैम ढक गया। हाँ ये क्या हुआ, ये जो इसका फ्रूट था उसके आसपास कितना सुंदर सा स्ट्रक्चर बन गया। इसको भी इरेज कर देते हैं, सी इसे भी इरेज कर देते हैं। आ जाओ भाई, हो गया काम तुम्हारा, डन। चलो अब क्या पढ़ना है, फिर से ये दोनों वाइट हो गए, इन दोनों में कितनी एकता है। हम्म, आ जाओ। The cells of epidermis bear a number of hairs. Ma'am अपन आ गए नेक्स्ट वाले पार्ट के ऊपर। तीन रीजन, तीन चीजें पढ़नी थी हमें, ठीक है, epi-, epidermal tissue system के अंदर सबसे पहले पढ़ना था एपिडर्मल सेल्स, वो पढ़ लिया। पैरेन्काइमेटस सेल है, साइटोप्लाज्म है, न्यूक्लियस है, वैक्यूल है, पैरेन्काइमेटस सेल्स हैं, ठीक है, ये सब चीजें पढ़ ली। और उसके बाद आए मैम हम पढ़ने के लिए क्या, स्टोमेटा, है ना। सेकंड चीज क्या थी उसके अंदर, स्टोमेटा। थर्ड चीज क्या थी उसके अंदर, एपिडर्मल अपेंडेजेस, मतलब ट्राइकोम्स, मतलब हेयर्स, है ना, यही था। तो दो चीजें पढ़ चुके हो, तीसरी पढ़नी है ट्राइकोम्स और हेयर्स, और आपका epidermal tissue system कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। आ जाओ, epidermal tissue system का लास्ट पोर्शन उसके हेयर्स, मतलब उसके ट्राइकोम्स। सी सी तो the cells of epidermis bear a number of hairs. Epidermis की जो सेल्स होती हैं उसमें बहुत सारे हेयर्स पाए जाते हैं। क्या आपको ये हेयर्स नजर आ रहे हैं? बताओ बताओ, क्या आपको हेयर्स नजर आ रहे हैं? बताओ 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 बताओ। मैम दिख तो रहे हैं, ये दिख रहे हैं बहुत सारे हेयर्स, ये देखो कितने सारे हेयर्स दिख रहे हैं, ठीक है, कितने सारे हेयर्स दिखाई दे रहे हैं। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ देखो, हर जगह हेयर्स नजर आ रहे हैं, ठीक है। इन्हीं को कहते हैं हेयर्स। क्या कहते हैं? हेयर्स, एपिडर्मल हेयर्स। देखो उसकी epidermis पे ही है ना, आउटर मोस्ट कवरिंग पे ही है ना, ठीक है। क्या है ये? एपिडर्मल हेयर्स। तो the cells of epidermis bear a number of hairs, उनमें काफी सारे हेयर्स होते हैं। The root hairs are unicellular, ठीक है। रूट में जो हेयर्स पाए जाएंगे उनकी बात करते हैं, स्टेम के हेयर्स की बात करते हैं, लीफ के हेयर्स की बात करते हैं, सबकी बात कर लेते हैं। आ जाओ, टाइम ही टाइम है अपने पास। See the root hairs are unicellular. कैसे होते हैं ये? यूनिसेल्यूलर होते हैं, ठीक, सिंगल सेल से बने हुए होंगे। Elongations of the epidermal cells and help absorb water and minerals from the soil. जो रूट में ये एपिडर्मल हेयर्स पाए जाएंगे उनका क्या फंक्शन होगा? रूट वाले जो एपिडर्मल हेयर्स होते हैं वो होते हैं यूनिसेल्यूलर एलोंगेशंस, एपिडर्मल सेल के ही यूनिसेल्यूलर एलोंगेशन, मतलब एपिडर्मल सेल्स पाई जा रही हैं, बहुत सारी सेल्स से मिलकर बनी है epidermis, ठीक है। देखो इस चीज को बनाते हैं अपन, थोड़ा सा टाइम लगेगा पर बना के समझते हैं। देखो यूनिसेल्यूलर एलोंगेशन का मतलब क्या है, अभी अपन ने एपिडर्मल सेल्स देखी थी, कैसे बन रही थी, देखो इस तरह से कुछ कॉम्पैक्टली अरेंज्ड सेल्स का आपको एक लेयर देखने को मिली थी, है ना।
देखो भाई इस तरह से कुछ सेल्स थी, न्यूक्लियस बनाए बिना कैसे सेल कंप्लीट हो सकती है। चलो भाई सेल भी हो गई, न्यूक्लियस भी हो गया। अब हम क्या देख रहे थे कि मैम इस एपिडर्मल सेल में जो कि सिंगल लेयर की बनी होती है, है ना, epidermis हमेशा कैसी होती है, सिंगल लेयर्ड होती है, इसी में कुछ इलोंगेशंस पाए जाते हैं। अब मैं अगर आपसे कहूं कि मुझे यहाँ पे इलोंगेशन दिखाना है, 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 कैसे दिखाऊंगी मैं, कैसे दिखाऊंगी मैं इलोंगेशन? सी <clears throat> क्या कहा उन्होंने, that root hairs are unicellular elongations of epidermal cells, ठीक है। तो ये एपिडर्मल सेल है, इसी में क्या होगा, एक सिंगल सेल का क्या करेगी, इलोंगेट होगी, एक सिंगल सेल ही क्या करेगी, अपने आप को इलोंगेट करेगी, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। ये देखो एक सिंगल सेल ही अपने आप को क्या कर रही है, इलोंगेट कर रही है, इस तरह से, ठीक है। ये मैंने दिखाया आपको इलोंगेशन। अब मेरे पास उधर स्पेस नहीं था इसलिए मैंने सोचा दोनों साइड पे दिखा दूं, पर नहीं, दोनों साइड पे नहीं दिखाना चाहिए मुझे, एक ही साइड पे दिखाना चाहिए। चलो ये देखो यहां पर, ये देखो यूनिसेल्युलर इलोंगेशन, ठीक है, या फिर यहां पर देख लो यूनिसेल्युलर इलोंगेशन, इस तरह से पाए जाएंगे ये क्या, रूट हेयर्स। मैम ये तो इल्ली लग रही है, epidermis कम लग रही है, ठीक है। मन की आंखों से देखो, ठीक, मन की आंखों से देखो, epidermis की पूरी लेयर है, सिंगल लेयर ही होती है तो इसलिए हमने सिंगल बनाई, ठीक है। और उन्होंने बोला कि यूनिसेलुलर एलोंगेशन है, मतलब एक ही सेल एलोंगेट होके क्या बनाएगी, रूट के हेयर को बनाएगी। ये नहीं कि बहुत सारी सेल से मिलके, तीन सेल से मिलके एक रूट हेयर निकल रहा है। कैसे होगा, एक सिंगल सेल बनाएगी एलोंगेट होके रूट हेयर्स को, ठीक है। अब यह फंक्शन क्या करेगी, ये फंक्शन करेगी to help in absorbing water and minerals from the soil. Soil से ये क्या करेगी, सरफेस एरिया को बढ़ा देगी। रूट के जब हेयर्स निकलने लग जाएंगे बहुत सारे, तो रूट्स तो ब्रांच हैं ही और उनके हेयर्स भी और ज्यादा ब्रांचेस हैं, सरफेस एरिया इंक्रीज होगा, और ज्यादा मिनरल एब्जॉर्ब करेंगे, और ज्यादा वाटर एब्जॉर्ब करेंगे फ्रॉम द सॉइल, और एब्जॉर्प्शन जो होगा वो और ज्यादा होगा एक ही वक्त पर। क्यों? क्योंकि सरफेस एरिया ज्यादा है एब्जॉर्ब करने के लिए, राइट, समझ रहे हो ना। अगर मैंने आपसे कहा कि मेरे पास इतनी बड़ी एक रूट है, ठीक है, अगर मैंने आपसे कहा कि मेरे पास एक इतनी बड़ी रूट है, इसे मैं हटा देती हूँ, देखो अगर मैंने आपसे कहा मेरे पास एक इतनी बड़ी रूट है, पिंक कलर से रूट ज्यादा जम नहीं रही, ठीक, ऐसे बनाते हैं। सी मैंने अगर आपसे कहा कि मेरे पास एक इतनी बड़ी रूट है, ठीक है, मान लो ये इसकी ब्रांचेस हैं, ठीक, मैंने आपसे कहा इतनी बड़ी एक रूट है मेरे पास, और मैंने आपसे कहा कि ये ग्राउंड लेवल है, ठीक है, मेरे पास एक इतनी बड़ी रूट है और इतनी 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 ज्यादा इतनी ज्यादा उसके अंदर ब्रांचेस हैं कि इसकी कोई लिमिट ही नहीं, ठीक है, इतनी ज्यादा उसकी ब्रांचेस हैं, ठीक, इतनी ज्यादा ब्रांचेस हैं, ओके, और मैंने साथ ही साथ आपसे ये भी कहा कि इन सारी ब्रांचेस में जितनी भी पूरी रूट है ना, उन सब में, उन सब में, ठीक है, जितनी भी ये ब्रांचेस है ना, इन सब में पाए जा रहे हैं क्या, रूट हेयर्स, ठीक है, इन सब पे पाए जा रहे हैं क्या, रूट हेयर्स, इन सब के ऊपर रूट हेयर्स हैं। अब ये बताओ इसका सरफेस एरिया और इसका सरफेस एरिया किसका ज्यादा है? एक तो उसकी ब्रांचेस भी ज्यादा, या फिर अगर मैं आपसे कहूं कि ब्रांचेस दोनों की सेम है लेकिन इसमें रूट हेयर्स नहीं है, उसमें रूट हेयर्स बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा रूट हेयर्स है, तब भी क्या होगा? तब भी तो यही होगा ना कि सरफेस एरिया किसका ज्यादा हो जाएगा, जिसके पास रूट हेयर्स हैं, बहुत सारे रूट हेयर्स हैं, उसके पास सरफेस एरिया ज्यादा हो जाएगा। अब मैं आपसे कहूं कि लगा लो स्टॉप वॉच और एक मिनट के अंदर बताओ कि किसने पानी ज्यादा एब्जॉर्ब किया, तो ऑब्वियसली बात है जिसके पास सरफेस एरिया ज्यादा होगा वही ज्यादा एब्जॉर्प्शन करेगा ना। तो यहाँ पर रूट हेयर्स क्या कर रहे हैं, रूट हेयर्स के प्रेजेंट होने की वजह से सरफेस एरिया और ज्यादा बढ़ जाता है और जो एब्जॉर्प्शन का रेट है, मिनरल्स को एब्जॉर्ब करने का रेट है, वाटर को एब्जॉर्ब करने का रेट है, वो और ज्यादा बढ़ जाता है। तो आप समझे कि रूट हेयर्स क्या करते हैं, रूट हेयर्स हेल्प करते हैं एब्जॉर्प्शन में, किस चीज के लिए, वाटर के लिए भी और मिनरल्स के लिए भी, दोनों को ही एब्जॉर्ब करने में हेल्प करते हैं। कौन? रूट हेयर्स हेल्प करते हैं। कौन हेल्प करते हैं? रूट हेयर्स हेल्प करते हैं। समझे इस बात को, समझे इस बात को। ऐसा नहीं है कि रूट अकेली नहीं कर सकती, रूट हेयर्स होंगे तो ज्यादा जल्दी कर पाएगी, ज्यादा तेज रेट से कर पाएगी, ठीक है। तो ऑन द स्टेम, रूट की कहानी खत्म हो गई है, स्टेम की बात कर रहे हैं हम। जैसे रूट हेयर्स की बात की थी वैसे स्टेम की बात कर रहे हैं। स्टेम के ऊपर किस तरह से पाए जाते हैं? The epidermal hairs are called as trichomes, ठीक है। जो एपिडर्मल हेयर्स होते हैं स्टेम के ऊपर उन्हें ट्राइकोम्स कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं? रूट पे जो पाए जा रहे हैं वो तो रूट हेयर्स कहला रहे हैं, ठीक है। रूट पे जो ये हेयर्स पाए जा रहे हैं ये क्या कहला रहे हैं? रूट हेयर्स कहला रहे हैं। और स्टेम पे अगर पाए जाएंगे, जैसे आपको ये दिख रहे हैं, तो इनको स्टेम के हेयर्स नहीं कहोगे, इन्हें क्या कहोगे? ट्राइकोम्स। क्या कहोगे इन्हें? ट्राइकोम्स। तो on the stem the epidermal hairs are called as trichomes. क्या कहलाते हैं? Trichomes. The trichomes in the shoot system are usually multicellular. अब समझे, जो रूट सिस्टम था उसके अंदर ट्राइकोम्स कैसे थे? यूनिसेल्युलर एलोंगेशंस। और जो मैंने इल्ली बना के बताई ना, इसीलिए बताई थी, एक सिंगल सेल का एलोंगेशन था। लेकिन अगर आप बात करोगे किसके? शूट सिस्टम की। शूट सिस्टम क्यों कह रहे हैं कि भाई चाहे स्टेम हो चाहे लीफ हो, ठीक है, बात किसकी कर रहे हैं हम? पूरे शूट सिस्टम की, अबव द ग्राउंड लेवल जितने भी जिस ट्राइकोम्स रूट हेयर्स की बात की जाएगी वो सब होंगे कैसे? मल्टी सेल्यूलर। कैसे होंगे? मल्टी सेल्यूलर होंगे, ठीक है। रूट सिस्टम में यूनिसेल्यूलर रूट हेयर्स और शूट सिस्टम में मल्टी सेल्यूलर रूट हेयर्स या रूट हेयर्स कैसे आएंगे, ट्राइकोम्स, ठीक है, मल्टी सेल्यूलर ट्राइकोम्स। ओके, चलो आगे देखते हैं। They may be branched और अनब्रांच्ड एंड सॉफ्ट और स्टिफ। अब ये जो मल्टी सेल्यूलर ट्राइकोम्स है शूट सिस्टम के अंदर, ये ब्रांच्ड भी हो सकते हैं, अनब्रांच्ड भी हो सकते हैं। इन मतलब रूट हेयर्स की भी और फर्दर ब्रांचेस भी हो सकती हैं या फिर नहीं भी हो सकती हैं। सॉफ्ट रूट हेयर्स भी हो सकते हैं और बहुत ही ज्यादा स्टिफ भी हो सकते हैं, ठीक है। They may even be secretory, और कुछ केसेस में ये सिक्रीटरी भी होते हैं, मतलब ये अपने अंदर से ऐसा कोई सब्सटेंस भी सिक्रीट करते हैं जिसकी उस प्लांट को, उस स्टेम को, उस लीफ को जरूरत होगी उस एनवायरनमेंट में सर्वाइव करने के लिए, ठीक है। तो अपने रिक्वायरमेंट के according they may be secretory also, they can be soft also, they can be stiff also, they can be branched also और they can be unbranched also, ठीक है। शूट सिस्टम के अंदर बेटा फिर से समझो, जो एपिडर्मल हेयर्स हैं वो ट्राइकोम्स कहला रहे हैं और शूट सिस्टम में ये होते हैं मल्टी सेल्यूलर। मल्टी सेल्यूलर में भी अब इनके पास तीन वैरायटी है, ब्रांच्ड भी हो सकते हैं, अनब्रांच्ड भी हो सकते हैं, सॉफ्ट भी हो सकते हैं, स्टिफ भी हो सकते हैं, और क्या हो सकते हैं, सिक्रेटरी हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, ठीक है। तीन वैरायटी है। Then the trichomes help in preventing water loss due to transpiration, ठीक है। ट्राइकोम्स भी, इनका भी फंक्शन क्या है, वाटर लॉस को रोकना, ठीक है। They help in preventing the water loss due to transpiration, ठीक है। ट्रांसपिरेशन से जो पानी उड़ता है स्टेम, लीफ, इन सबके सरफेस से, उसको रोकना, ये इनका काम है, ये इनका काम है। तो अब आप बोलोगे कि मैम जो रूट सिस्टम में पाए जा रहे हैं रूट हेयर्स, उनका काम बहुत अलग है और जो शूट सिस्टम में पाए जा रहे हैं रूट हेयर्स, इनका काम बहुत अलग है, ठीक है। ये कैसे है, स्ट्रक्चर भी अलग है, फंक्शन भी अलग है। ये यूनिसेल्यूलर एलोंगेशंस हैं और एब्जॉर्ब करने में हेल्प कर रहे हैं, और ये कैसे हैं, मल्टी सेल्यूलर एलोंगेशंस हैं और ये रोकने में हेल्प कर रहे हैं, पानी को उड़ने से रोक रहे हैं, ठीक है। और इनके वैरायटी भी इनके पास ज्यादा है, ठीक है। तो बस यही कुछ ऐसे डिफरेंसेस हैं जिनके बेसिस पर क्वेश्चंस बन जाते हैं, ठीक है। जो आपने अभी बहुत इजीली समझ लिया ना, इन इजी सी चीजों के ऊपर क्वेश्चंस बन जाते हैं कि भाई जो एपिडर्मल अपेंडेजेस हैं ये रूट्स में और शूट सिस्टम में, रूट सिस्टम और शूट सिस्टम में किस तरह से वेरी करता है। तो बस यही चीजें आपको बता देनी है जो आपने अभी पढ़ी, ठीक है ना। चलो आगे देखें, आगे देखें, यहां से आपको ये समझ आ गया होगा कि शूट सिस्टम के हेयर्स कैसे दिखते हैं। रूट के हेयर्स तो क्या है, फर्दर ब्रांचेस जैसे दिखेंगे। शूट सिस्टम में जो ट्राइकोम्स हैं, जिन्हें कहते हैं ट्राइकोम्स, वो कैसे दिखेंगे, यहां से समझ आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं किस तरफ, हाँ किस तरफ, रिवीजन की तरफ, ठीक है। टॉपिक्स खत्म हो गए, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। आज का टॉपिक था आपका Epidermal tissue system, ठीक।
Epidermal tissue system के अंदर सबसे पहले तो हमने टिश्यू सिस्टम को ही पढ़ा है ना, कि टिश्यू सिस्टम है क्या, ठीक है, बनते कैसे हैं टिश्यू, सेल से टिश्यू, टिश्यू से ऑर्गन, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम, ऑर्गन सिस्टम से ऑर्गेनिज्म, ये वाली कहानी तो अपनी बहुत पुरानी है मैम, ठीक है। फिर हमने देखा कि टिश्यू सिस्टम क्या होता है, टिश्यू सिस्टम किस बेसिस पर बनाया गया है, यहाँ पर स्ट्रक्चर और फंक्शन के बेसिस पर तो होता ही है, लोकेशन के बेसिस पर भी होता है। अभी देखा ना आपने रूट सिस्टम शूट सिस्टम में वेरी कर गया है ना, epidermal tissue system भी अपने आप में रूट और शूट में वेरी कर गया है ना। तो इस तरह से स्ट्रक्चर, फंक्शन और लोकेशन तीनों के बेसिस पर आपने इस टाइप्स ऑफ टिश्यू सिस्टम को किया आ, बांटा है। अब ये टाइप्स ऑफ टिश्यू सिस्टम में सबसे पहला था आपका एपिडर्मल, देन वास्कुलर या ग्राउंड, ठीक है, और वास्कुलर, तीन टिश्यू सिस्टम थे। आज हमने पढ़ा epidermal tissue system. सबसे पहले उसके अंदर आपने तीन पार्ट्स को देखा epidermal tissue system के अंदर। सबसे पहले तो उसकी एपिडर्मल सेल्स, फिर आपने पढ़ा अबाउट द स्टोमेटा, फिर आपने पढ़ा अबाउट द एपिडर्मल अपेंडेजेस। तीन चीजें थी ना epidermal tissue system में, एपिडर्मल सेल्स, स्टोमेटा और एपिडर्मल अपेंडेजेस, ठीक है। एपिडर्मल सेल्स के बारे में पढ़ा कि भाई पैरेन्काइमेटस होती हैं, स्मॉल अमाउंट ऑफ साइटोप्लाज्म होता है उनके अंदर, सेल वॉल होती है, लार्ज वैक्यूल होता है, ये सब होता है, है ना। और उसके बाद देखा हमने एपिडर्मल सेल्स के साथ साथ कि फिर नेक्स्ट जो उसका पोर्शन था स्टोमेटा। स्टोमेटा कैसे होते हैं? जनरली तो किडनी बीन शेप्ड होते हैं, उसमें गार्ड सेल्स होती हैं, सब्सिडियरी सेल्स होती हैं, क्लोरोप्लास्ट उसके अंदर होता है, स्टोमेटल पोर होता है, स्टोमेटल अपैरेटस बनाते हैं ये सब मिलके, है ना, ये पढ़ा। और नया क्या पढ़ा कि भाई ग्रासेस में ये जो स्टोमेटल सेल्स हैं, ठीक है, जो गार्ड सेल्स हैं, वो कैसी होती हैं? ग्रासेस में ये होती हैं डम्बल शेप्ड। कैसी होती हैं? डम्बल शेप्ड, ठीक है, ये आपने पढ़ा। देन हमने देखा कि नेक्स्ट uh, जो उसका पोर्शन है epidermal tissue system का लास्ट वाला पोर्शन, मतलब उसके एपिडर्मल अपेंडेजेस, रूट हेयर्स या शूट हेयर्स की बात हमने की। तो रूट हेयर्स और शूट हेयर्स में क्या क्या डिफरेंसेस हैं? रूट हेयर्स जो होते हैं वो यूनिसेलुलर एलोंगेशंस होते हैं, शूट हेयर्स जो होते हैं वो मल्टीसेलुलर होते हैं। रूट हेयर्स जो होते हैं वो एब्जॉर्ब करने में हेल्प करते हैं और शूट हेयर्स जो होते हैं वो उड़ने से रोकने में हेल्प करते हैं पानी को, है ना। इस तरह से हमने पढ़ा about the epidermal tissue system, जिसके तीन अलग अलग पोर्शंस थे, एपिडर्मल सेल, स्टोमेटा और एपिडर्मल अपेंडेजेस, ठीक है। यहां पर आपका epidermal tissue system खत्म होता है। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे ground tissue system और वास्कुलर टिश्यू सिस्टम दोनों को, ठीक है, दोनों को हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। और उसके बाद आपका शुरू हो जाएगा वही वाला सिलसिला, छोटा सा सिलसिला, मोनोकॉट डाइकॉट रूट, फिर नेक्स्ट लेक्चर में मोनोकॉट डाइकॉट स्टेम और फिर नेक्स्ट लेक्चर में मोनोकॉट डाइकॉट लीफ। बस इस तरह से चार लेक्चर में आपका नेक्स्ट चार लेक्चर में ये चैप्टर डन हो जाएगा, ठीक है। छोटा सा, सिंपल सा, सॉर्टेड सा, सटीक सा चैप्टर, ठीक है। ये चैप्टर तो आज हमने स्टार्ट कर ही दिया है, लेकिन इससे पहले हम कंप्लीट कर चुके हैं इसके पहले वाले बहुत सारे चैप्टर्स, ठीक है। आपकी फर्स्ट यूनिट फर्स्ट यूनिट के चारों चैप्टर, ठीक है, the living world, biological classification, animal kingdom, plant kingdom, morphology of flowering plant, पांच चैप्टर, ठीक है, दोनों यूनिट के हम कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने कोई भी चैप्टर मिस आउट कर दिया है, ठीक है, आपको फटाफट से जाना है कहाँ, अपने फेवरेट चैनल Magnet Brains की प्लेलिस्ट पर, ठीक है। प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में आपको दो प्लेलिस्ट मिलेंगी, रिकॉर्डेड अलग, लाइव लेक्चर्स की अलग, ठीक है। फटाफट से जाओ, लेक्चर्स को देखो और अपने अगर कोई भी बैकलॉग्स इन केस क्रिएट हो गए हैं तो भाई मत होने दो, बहुत प्रॉब्लम आती है, ठीक है। और हाँ, आप ये पूरा कंटेंट जो है वो एक्सेस कर सकते हो ऐप के थ्रू भी, जो आप इजीली प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, या फिर आप यूज कर सकते हो हमारी वेबसाइट भी, which is W W W dot magnet brains dot com. इन तीनों ही प्लेटफॉर्म्स पर ये पूरा का पूरा फुल कोर्स कंटेंट आपके लिए अवेलेबल है, एब्सोल्युटली फॉर फ्री। और आप अवेल कर सकते हो ई बुक्स एंड ई नोट्स को भी, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, पढ़ेंगे ground and vascular tissue system को। Till then bye bye, take care everyone.